Good evening Uddhav, Devendra, Lakshya. चलो जी स्टार्ट करें क्लास। सॉरी किशन, सॉरी गलती हो गई थी। बुक्स की बात आज जूम मीटिंग में। पवन गुड इवनिंग, शुभेंदु, अमित, चलो जी सभी लोग हैं। <clears throat> अ, पिछले क्वेश्चन में कुछ डाउट्स भी था जो मैंने करवाया था, उसमें एक क्वेश्चन में डाउट था कि आईसीएआई ने जो डिसीजन लिया था वो एनपीवी के बेसिस पे लिया था, अगर आपने होमवर्क किया होगा तो। नहीं नहीं, चैट बंद नहीं होगा, चैट के बिना तो हमारा काम ही नहीं होगा। बुक्स के मैटर पे और क्लास के मैटर पे मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं और डिस्कस करूंगा जूम मीटिंग में। जिसको भी प्रॉब्लम है आप ज्वाइन कर लीजिएगा। अभी, अ, पिछली क्लास में जो किया था उसको एक बार डिस्कस कर रहा हूं। पिछली क्लास में जो किया था वो डिस्कस हो जाए। हाँ जी, और हमने सीवी के बेसिस पे किया, बिल्कुल सही है। तो उस मैटर पे भी मुझसे आप, मुझे आपसे बात करनी है, थोड़ा सा रुक जाते हैं। पहला काम ये होगा, पहला काम ये होगा कि हम क्या पढ़ रहे थे पहले उसका रिवीजन तो कर ले। यस सर, तो पहले रिवीजन जो किया था पहले उसको डिस्कशन कर ले। क-, दो दिन का गैप है, हो सकता आप भी भूल गए हो। एक, अ, हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं risk and uncertainty in CAPITAL BUDGETING, और उसमें, उसमें क्या पढ़ा था, एक तो पढ़ा था हमने एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना, और एक क्या पढ़ा था स्टैंडर्ड डेविएशन, और एक क्या पढ़ा था कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। उसमें बच्चों को एक क्वेश्चन में समस्या आ रही है कि सर आप जो डिसीजन लेते हो वो सीवी के बेसिस पे लिया था, जिसका सीवी कम होगा वो, जबकि आईसीएआई ने उस क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि यार एनपीवी हमारे लिए सबसे अच्छी मेथड है। तो सर आपका क्या ओपिनियन है, हम आपके हिसाब से चले कि हम, अ, आईसीएआई के हिसाब से चले? नो डाउट हमको आईसीएआई के हिसाब से ही चलना है, लेकिन उस क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट ने गलती किया है। अगर एनपीवी के हिसाब से ही डिसीजन लेना होता तो हम एसडी और सीवी क्यों निकालने के लिए बोला? भाई रिस्क कम से कम होना चाहिए, टारगेट तो वही है। तो उस क्वेश्चन के मैटर पे मुझे आपसे डिस्कस करनी है, तो वो क्वेश्चन सामने रहेगा तब बात करूंगा, ज्यादा मजा आएगा। ठीक है सर। उसके बाद ये था, उसके बाद हमने दूसरी टेक्निक्स पढ़ी जिसको आप बोलते थे कन्वेंशनल टेक्निक्स, और उसमें दो चीजें पढ़ना था, और एक पढ़ा था हमने risk adjusted discounting rate RADR, और दूसरा हमें डिस्कस करना था सर्टेनिटी इक्विवेलेंट, आरएडीआर और सर्टेनिटी इक्विवेलेंट।
आपका नाम तो मुझे शो नहीं होता, पर मैं नाम आज सेव करूंगा आपको और आपसे बात करूंगा आपका नाम लिख। आरएडीआर और सर्टेनिटी इक्विवेलेंट, ठीक है सर। किसी का मैसेज है कि आईसीएआई खेल रहा है, हाँ जी, वो हम बा-, बात करेंगे उस मैटर पे, ठीक है बच्चों। अभी सुनो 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 सुनो, आरएडीआर में हमने क्या पढ़ा था? अब मैं मैसेज नहीं पढ़ूंगा, अब पहले कॉन्सेप्ट की बात करें। आरएडीआर में हमने क्या पढ़ा था सर? आरएडीआर में हमने एक बात पढ़ी थी, अगर प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा है, अगर किसी प्रोजेक्ट में रिस्क ज्यादा है तो require rate of return discounting rate ज्यादा होगा। अगर किसी प्रोजेक्ट में रिस्क कम है तो डिस्काउंटिंग रेट कम होगा। बस ये डिस्कशन किया था, इसके अलावा कुछ नहीं किया था। और प्यार से एनपीवी निकालते थे, काम खत्म कर देते। एक क्वेश्चन मैं करवाने वाला था, पर वो क्वेश्चन मुझे करवाने नहीं दिया गया। बच्चों ने कहा सर होमवर्क दे दो, हम खुद कर लेंगे, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने कर लिया होगा। टोटल मिलाकर आरएडीआर के ज्यादा क्वेश्चन है नहीं, एक्चुअली ये सीए इंटर का है। अच्छा, और भी बच्चों के क्वेश्चन आ रहे हैं कि सर कैपिटल बजटिंग खत्म कब होगा? अभी शुरू भी नहीं हुआ है भाई, अभी मैं कुछ पढ़ा ही नहीं रहा हूं, अभी तो मैं सीए इंटर ही पढ़ा रहा हूं। हाँ, R, R F plus premium same business, और अगर अलग बिजनेस है तो इंडेक्स से हम मल्टीप्लाई कर देते थे, ठीक है, अगर अदर बिजनेस तो। क्वेश्चन हो जाए, एक क्वेश्चन होमवर्क था, एक क्वेश्चन और करवाने जा रहा हूं, ठीक है सर। तो क्वेश्चन नंबर 22 पर आ जाइए, ये भी आपके आईसीएआई का ही क्वेश्चन है, आईसीएआई का क्वेश्चन है। जल्दी से बुक में देखिए क्वेश्चन नंबर 22। सर स्टडी मटेरियल का कौन सा क्वेश्चन नंबर है ये मुझे अभी मैंने लिखा नहीं है और अभी मेरे पास बुक है नहीं है तो मैं अभी बता नहीं सकता, पर आपके स्टडी मैट का क्वेश्चन है, ठीक है जी। और ये क्वेश्चन क्या देखा देखा लग रहा है? यस, कहां देखा था ये क्वेश्चन? सीए इंटर में। चलो जी पढ़ते डिस्कस करते। क्वेश्चन नंबर 22, होमवर्क मांगना मत, होमवर्क नहीं दूंगा। जब मुझे लगेगा कि यार ये क्वेश्चन होमवर्क है, मैं आपको पक्का पक्का बहुत सारा होमवर्क दूंगा, आप चिंता ना करो, पर अभी थोड़ा सा रुक जाते, ये क्वेश्चन करना जरूरी है। लिखा है new project, new project limited is evaluating तीन प्रोजेक्ट। क्या क्या है प्रोजेक्ट का नाम? P1, P2 और P3, तीन प्रोजेक्ट्स है हमारे पास। और P1, P2, P3 में कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट दिया है 15 लाख, 11 लाख, 15 लाख, 11 लाख, 19 लाख, ठीक है सर। और इनफ्लो दे रखा है, कैश इनफ्लो हर साल आएगा। ये थोड़ा सा मेरे बुक में मिसप्रिंट है, आप उसे चेक कर लीजिएगा। 6 लाख सेकेंड ईयर में भी 6 लाख, थर्ड ईयर में भी 6 लाख और फोर्थ ईयर में भी 6 लाख।
प्रोजेक्ट वन में पैसा लगाओगे तो पैसा लग रहा है पंद्रह लाख और हर साल आएगा छह छह लाख और इसका रिस्क इंडेक्स दिया है वन पॉइंट एट। अगर रिस्क इंडेक्स दिया है इसका मतलब सेम बिजनेस होगा या फिर किसी दू-, दूसरे बिजनेस में पैसा, दूसरे बिजनेस में पैसा लगा रहे होगे, ऐसा बताया नहीं है क्वेश्चन में, पर रिस्क इंडेक्स दिया तो आपको पता है कि हमको कैसे काम करना है। सर अगर हम प्रोजेक्ट टू में पैसा लगाए तो कितना लगेगा, इलेवन लैक्स, हर साल कितना आएगा अलग अलग सिक्स फोर फाइव टू, और इसका रिस्क इंडेक्स कितना है वन। ऐसे प्रोजेक्ट थ्री का दिया है और इसका रिस्क इंडेक्स है पॉइंट सिक्स। हाँ जी, अदर बिजनेस होगा ऐसा दिख रहा, लिखा नहीं है क्वेश्चन में, पर हमको एक बात पता लग गई कि सर रिस्क इंडेक्स दिया है तो हमें आरएडीआर किस तरह से निकालना ये हमको पता लग गया। Minimum required rate of return of firm, मतलब फर्म का उसने केई दे दिया है पंद्रह परसेंट, ठीक है सर, मतलब पंद्रह परसेंट है, और फिर रिस्क प्रीमियम के हिसाब से हम एडजस्ट कर देंगे, हम रिस्क इंडेक्स के हिसाब से एडजस्ट कर देंगे। टैक्स का रेट कितना है फोर्टी परसेंट और रिस्क फ्री रेट कितना है टेन परसेंट। ठीक है सर, सबसे पहले हमें क्या निकालना है, सबसे पहले निकालना है आर ए डी आर। आठ नंबर का क्वेश्चन आएगा, अभी के पैटर्न के हिसाब से मैं बता रहा हूं, आठ नंबर का क्वेश्चन आएगा, बात का तो हमको नहीं मालूम। अगर आठ नंबर का क्वेश्चन आता है, एट मार्क्स इंपॉर्टेंट है आपके लिए, प्यार से क्वेश्चन कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। और उसके बाद पूछ रहा कि कौन सा प्रोजेक्ट बेस्ट है, अगर पूछ रहा है कौन सा प्रोजेक्ट बेस्ट है तो सिंपल सी बात है एनपीवी निकालेंगे आरएडीआर के हिसाब से और काम हो जाएगा। ठीक है जी, तो सर क्या किया जाए, सबसे पहले काम क्या किया जाए, कैलकुलेशन ऑफ आरएडीआर। कॉपी उठाओगे, पेन उठाओगे और काम करोगे। मान के चलो कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन नहीं है। ठीक है सर, आज एक इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं सेंसिटिविटी एनालिसिस, और उसके बड़े सारे क्वेश्चन है सीए फाइनल में। सीए इंटर में उतने क्वेश्चंस नहीं थे, सीए फाइनल में बहुत क्वेश्चंस है, तो लास्ट तक क्लास करना पड़ेगा। सेंसिटिविटी एनालिसिस ढंग से दिया, गहराई से दिया है, ठीक है, ये तो छोटा छोटा टॉपिक है। तो स्टार्ट करें। यस, लिखोगे calculation of RADR, calculation of RADR. Sir RADR का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। Yes, RADR is equal to, जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो, आरएफ।
plus R F plus risk premium. Yes, risk premium को हम के ई माइनस आर एफ बोल सकते हैं। यस, और मल्टीप्लाई किससे करेंगे? रिस्क इंडेक्स। तो फटाफट से काम करें कि यस, सबसे पहले बात किसकी करेंगे? Project A. R F, Nishita का कहना है sir R F plus risk premium भी लिखोगे तो कोई गुनाह नहीं है। शुभेंदु सही है, वैजयंती आप सब लोग सही हैं, बस मैंने यहाँ के ई माइनस आर एफ लिखा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। के ई माइनस आर एफ भी होता है रिस्क प्रीमियम, ठीक है। तो सर आर एफ कितना है? R F, R F, R F, R F, R F है टेन परसेंट। प्रोजेक्ट ए में आएगा ten plus R M minus R, R M नहीं है यहाँ के ई है, मतलब मिनिमम कितना चाहिए? फिफ्टीन। अगर आपने पैसा लगाया है मेरे प्रोजेक्ट में तो आपको फिफ्टीन चाहिए। इट मीन्स आप रिस्क प्रीमियम कितना चार्ज कर रहे हो? पांच परसेंट। पर जिस प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हो उसका रिस्क इंडेक्स तो यार वन पॉइंट एट है ना, उसका रिस्क इंडेक्स तो वन पॉइंट एट है। तो सर यहां किससे मल्टीप्लाई होगा? वन पॉइंट एट जीरो। तो बताओ आर ए डी आर कितना आएगा? fifteen minus ten into one point eight plus ten, answer आ गया नाइनटीन परसेंट। ऐसे ही प्रोजेक्ट बी, हाँ जी सभी का ईशा सही है, वैजयंती सही है। दूसरा प्रोजेक्ट बी का निकाले एक बार, ten plus five into one सीधा लिख दूं चलेगा ना, फाइव कहां से आया? Fifteen minus ten. Project one का नाइनटीन परसेंट सभी का सही है, प्रोजेक्ट बी का आंसर चाहिए। ऐसे ही प्रोजेक्ट सी का भी लिख लेते हैं, ten plus five into point six. Project B का आंसर आ रहा फिफ्टीन परसेंट और प्रोजेक्ट सी का आंसर कितना आ रहा है? Thirteen percent. Fifteen, thirteen.
कौन सा प्रोजेक्ट ज्यादा रिस्की है? क्वेश्चन सिंपल सा है, कौन सा प्रोजेक्ट ज्यादा रिस्की है, वन या टू या थ्री? सिर्फ और सिर्फ रिस्क इंडेक्स को देखकर बताइए कौन सा प्रोजेक्ट ज्यादा रिस्की है। Project A, multiple choice question पूछ रहा हूं मैं। प्रोजेक्ट वन ज्यादा रिस्की है, क्यों? क्योंकि इसका रिस्क इंडेक्स ज्यादा है, बिल्कुल सही। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन सही है, प्रोजेक्ट वन ज्यादा रिस्की है, लेकिन अब दूसरा क्वेश्चन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, अब ध्यान से सुनना। जिसका रिस्क इंडेक्स वन है, जिसका रिस्क इंडेक्स वन है उसका आरएडीआर किसके बराबर आएगा? जिसका रिस्क इंडेक्स वन है। वैजयंती का कहना है सर हायर आरएडीआर मतलब हायर रिस्क, बिल्कुल आरएडीआर को देखकर तो बता सकते हो, पर मैं कह रहा हूं रिस्क इंडेक्स को देखकर भी तो बताया जा सकता है ना कि सर हाँ जिस इसका वो रिस्क इंडेक्स सबसे ज्यादा वो ज्यादा रिस्की। दूसरा मेरा क्वेश्चन सुनोगे ध्यान से, अगर मैं कहता हूं प्रोजेक्ट टू का रिस्क इंडेक्स वन है, वन है तो बराबर बताओ किसके बराबर? सेम बिजनेस सर, ये किसके बराबर आएगा? केई के बराबर आएगा, नॉर्मल आरएडीआर, बिल्कुल सही निशिता, नॉर्मल आरएडीआर बोल सकते हो, ठीक है, ठीक है सर। तो चले अभी क्या करें, एनपीवी निकाले सर। इस प्रोजेक्ट को कितने परसेंट से डिस्काउंटिंग करना है? नाइनटीन परसेंट से। इस प्रोजेक्ट को कितने परसेंट से डिस्काउंटिंग करना है? फिफ्टीन परसेंट। और इस प्रोजेक्ट को कितने परसेंट से डिस्काउंटिंग करना है? थर्टीन परसेंट। तो लिखोगे कैलकुलेशन ऑफ एनपीवी, सही बोल रहे हो सौरभ। अब लिखना है कैलकुलेशन ऑफ एनपीवी। एनपीवी का फॉर्मूला आपको पता नहीं होगा तो लिख देता हूं, NPV is equal to PVCI minus PVCO, PVCI minus PVCO. Uddhav का कहना है सर रिस्क इंडेक्स कैसे डिसाइड होता है, क्या आप बता सकते हो? रिस्क इंडेक्स अलग-अलग पर्सन के हिसाब से अलग-अलग हो सकता है, रिस्क इंडेक्स का डिसाइड नहीं कर सकते। अ, अगर ये बीटा होता तो भी डिसाइड हो जाता। रिस्क इंडेक्स मेरे लिए किसी प्रोजेक्ट ज्यादा रिस्की है तो हो सकता है वो प्रोजेक्ट आपके लिए कम रिस्की होगा। अभी मैं सर्टेनिटी इक्विवेलेंट करवाऊंगा तो शायद उसमें थोड़ी बहुत बात समझ में आएगी, पर रिस्क इंडेक्स डिसाइड नहीं होगा। मेरे लिए किसी प्रोजेक्ट का रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न अठारह है तो किसी और का कुछ और हो सकता है, ठीक है।
हाँ, जो बच्चे बोलते हैं सर ये बीटा है, तो फिर तो बीटा है तो फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, बीटा डिसाइड होता है। इसके लिए हमको पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में घुस के पढ़ना पड़ेगा कि रिस्क, ये सेंसिटिविटी कैसे डिसाइड कर सकते हैं, इंडेक्स कैसे डिसाइड होता है, इसके लिए पोर्टफोलियो में पढ़ना पड़ेगा। चलो बताओ भाई, तैयार हो? यस। सबसे पहले प्रोजेक्ट वन का मैं निकालने जा रहा हूं एनपीवी। सोच समझकर आंसर देना। एनपीवी हर साल कितना आ रहा है? छह लाख, छह लाख, छह लाख, छह लाख। डिस्काउंटिंग कितने परसेंटेज से करना है पहला प्रोजेक्ट? सर डिस्काउंटिंग करना है नाइनटीन परसेंट से, तो यहां लिख दूं क्या? यस। डिस्काउंटिंग कितने परसेंट से कर रहे हैं हम लोग? क्या हर साल का एक जैसा है? यस। सौरभ का आंसर आ रहा है eight three four double zero, Nishita का आंसर आ रहा है eight three four double zero, Vaijanti का आंसर का कहना है कि नाइनटीन परसेंट से डिस्काउंटिंग करेंगे, बिल्कुल सही है। तो क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा, जिसका निकल गया आंसर eight three four double zero. एक सिंपल सा क्वेश्चन। टैक्स रेट दिया फोर्टी परसेंट, इसका क्या करना है? हाँ जी, टैक्स रेट दिया है फोर्टी परसेंट, चालीस परसेंट टैक्स रेट, फोर्टी परसेंट, इसका क्या करना है भाई? तनिष्क, वैजंती, टैक्स रेट कैसे भूल सकते हो आप? टैक्स रेट का क्या करे? छह lakh, annuity factor nineteen percent, four year, minus project कितने का? पंद्रह lakh. One divide one point one nine. Factor दिया है क्या क्वेश्चन में? सर फैक्टर नहीं दिया है, कोई बात नहीं। एक दो तीन चार G T two point six three nine minus पंद्रह लाख। तो सर छः lakh into two point six three nine minus पंद्रह लाख, तो आ गया rupees eighty three four hundred. Two point six three eight ले सकते हैं, two point six three nine ले सकते हो, वैसे two point six three nine सही है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, इस पे हम लड़ाई नहीं करेंगे।
ठीक है, आगे मैं नहीं कर रहा हूं, जल्दी जल्दी से आप मुझे आंसर दीजिए प्रोजेक्ट टू का और प्रोजेक्ट थ्री का आंसर चाहिए मुझे। प्रोजेक्ट टू का एनपीवी और प्रोजेक्ट थ्री का एनपीवी। आगे मैं कैलकुलेशन नहीं करूंगा, आप बस एनपीवी बताओगे निकाल कर। एट थ्री वन फाइव वन भी सही है मानसी, कोई दिक्कत नहीं है, आपने फैक्टर अलग लिया होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ता, फैक्टर आपको दिया रहेगा क्वेश्चन। सौरभ का आंसर है सर one sixty seven three hundred. Project two का याद रखना, कैलकुलेशन करके बताइए। सुभांशु का कहना सर फिर टैक्स रेट का क्या करना है? टैक्स रेट मैंने ही तो पूछा, मेरा क्वेश्चन मुझसे कैसे पूछ सकते हो सुभांशु? वैजंती के कहना है सर डिवाइड वाले से करें कि फैक्टर वाले से? अगर मैं कहूं आठ नंबर का क्वेश्चन है, जब आपने पहला वाला फैक्टर से किया तो दूसरा और तीसरा भी आपको फैक्टर से ही करना चाहिए। इट मीन्स मैं आपसे बस ये कह रहा हूं, क्या हर साल का कैश फ्लो अलग अलग है? छह लाख, चार लाख, पांच लाख, दो लाख, तो यस, तो हर साल का फैक्टर अलग अलग है तो फैक्टर से ही करना चाहिए। प्रोजेक्ट टू का आंसर आया है, प्रोजेक्ट टू का आंसर आया है one six seven three double O. हाँ, प्रोजेक्ट थ्री का भी दे दो आंसर एक बार, फिर मैं बता रहा हूं माधवी कि टैक्स रेट का क्या करना है। सौरभ का थर्ड का आंसर आ गया rupees two one three eight double zero, two one three eight double zero. एक बार मैच कर लो आंसर, सभी का हो जाए तो मुझे कंफर्म करना, मैं आगे बढ़ूंगा। मैं टैक्स रेट का क्या करना है ये समझाऊंगा। आशीष का कहना सर आंसर ऐसा भी तो आ सकता है ना, one six seven three zero five चल जाएगा। पवन का कहना है कि सर वर्किंग भी बताओ। चलो एक का मैं बता देता हूं, छह लाख, चार लाख, पांच लाख, दो लाख। छह लाख इंटू प्लस चार लाख इंटू प्लस दो लाख इंटू प्लस सॉरी पांच लाख इंटू और दो लाख इंटू।
और माइनस प्रोजेक्ट कितने का है यार? सर प्रोजेक्ट है ग्यारह लाख, इलेवन लैक्स। और डिस्काउंटिंग कितने परसेंट से करना सर? डिस्काउंटिंग जो है वो हमें फिफ्टीन परसेंट से करना। ठीक है, ठीक है Pawan, one divide one point one five equal to, sir इसका फैक्टर आ गया point eight seven zero, point seven five six, point six five seven, point five seven two, minus ग्यारह लाख करोगे तो आंसर आ जाएगा वन सिक्सटी सेवन टू हंड्रेड। मुझे ऐसा लगता है प्रोजेक्ट थ्री का आप कर ही लोगे। प्रोजेक्ट थ्री सीधा एनपीवी लिख दूं ना, मेरे ख्याल से प्रोजेक्ट थ्री का कर सकते हो यार। डिवाइड वालों से करेंगे सर, डिवाइड वाले से करे तो रॉन्ग होगा कि बिल्कुल रॉन्ग नहीं होगा, लेकिन अगर क्वेश्चन में फैक्टर दिया होगा तो आपको फैक्टर ही यूज करना पड़ेगा, ये आपको कसम खानी होगी। डिवाइड वाले से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। थर्ड का आ गया two one three eight double zero. ठीक, चलो जी, चलो हो गया। ईशा, सभी का आंसर सही है। क्वेश्चन ये था कि कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए, कौन सा प्रोजेक्ट बेस्ट है, ये वाला कि ये वाला कि ये वाला, कौन सा प्रोजेक्ट बेस्ट है? सर जिसका एनपीवी ज्यादा है, project third is the best due to highest NP.
चलो अब काम की चीज ये है यार, इस क्वेश्चन में ये क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि CA FINAL में डाला गया है, ये सीए इंटर में भी था, सेम क्वेश्चन था। सवाल बस ये था कि यार टैक्स का रेट दिया है, कुछ ना कुछ तो करना चाहिए। और मेरे मन में अगर मैं इस क्वेश्चन को पहले नहीं देखा होता तो मुझे ऐसा लगता है यार टैक्स का रेट दिया है तो ये कैश इनफ्लो है, तो मुझे ऐसा लग रहा था कि यार कैश इनफ्लो है तो हो सकता है ये कैश इनफ्लो बिफोर टैक्स होगा और मुझे इसमें से टैक्स माइनस करना पड़ेगा। एक, एक पल को मुझे ये लगा, अगर मैं पहली बार इस क्वेश्चन को करता हूं तो मेरे मन में ये बात आएगी कि यार टैक्स दिया है तो कुछ ना कुछ तो करना चाहिए, नहीं तो देता ही नहीं, दिया है तो कुछ ना कुछ तो करना चाहिए। अब कुछ ना कुछ करे तो क्या करे, ऐसा लग रहा था कि यार डिस्काउंटिंग रेट में एडजस्ट करते, आफ्टर टैक्स करते, पर एक बात यह है कि केई आफ्टर टैक्स कभी होता नहीं है, केई तो होता है उसमें तो कोई टैक्स सेविंग्स होता नहीं है, तो सर क्या किया जाए। फिर मेरे मन में यही आया कि एक काम करते, हो सकता है ये कैश फ्लो बिफोर टैक्स हो तो इसको आफ्टर टैक्स कर लें, पर ऐसा भी तो हो सकता है ना कि ये जो कैश इनफ्लो दिया है, जो भी दिया है, ये कैश फ्लो आफ्टर टैक्स हो, ऐसा भी हो सकता है। अगर कैश फ्लो आफ्टर टैक्स है, कैश फ्लो आफ्टर टैक्स है, तो फिर टैक्स का कुछ करना ही नहीं है। तो यहां मैं फंस गया था कि अगर फंसा, फंसूंगा कैसे, ये तो क्वेश्चन ना जाने कब से, एक जमाने से है बुक में, ऐसा नहीं है, एक जमाने से क्वेश्चन है। और सच्चाई ये है कि आईसीएआई ने टैक्स रेट का कुछ भी नहीं किया, मतलब, मतलब टैक्स रेट उन्होंने जबरदस्ती दे रखा, टैक्स का कोई यूज नहीं है। और ये जो कैश इनफ्लो है ये कैश फ्लो आफ्टर टैक्स है, तो टेंशन खत्म। सर गलत बात है ये, मैं कुछ नहीं कर सकता इस मैटर पे, मैं कुछ भी नहीं कर सकता। सर अल्टरनेटिव अजम्पशन ले सकते हैं कि कैश फ्लो बिफोर नहीं ले सकते, नंबर नहीं मिलेगा, नंबर नहीं मिलेगा। अल्टरनेटिव एजम्पशन पॉसिबल नहीं है सर, नहीं है, आपको यही करना पड़ेगा। अगर ये क्वेश्चन आता है तो आपको इसको सीएफएटी मान के ही काम करना पड़ेगा, ठीक है जी। एजम्पशन लिखने की जरूरत नहीं, आईसीएआई भी नहीं लिखा है तो हमारा टेंशन नहीं है। इट मींस इस क्वेश्चन को ऐसे ही सॉल्व करना है। और, और मैं इस क्वेश्चन पे ज्यादा चर्चा नहीं करूंगा, आधा घंटा हमने इसी में बर्बाद कर दिया। ठीक है सर, आगे चल रहा है, आ जाओ क्वेश्चन नंबर 23, ये भी आपके स्टडी मैट का क्वेश्चन।
अ, बुक यश मैंने देखा नहीं है कि क्या है उसका सॉल्यूशन, मुझे बुक का नहीं है आइडिया, एक बार मैं बुक में देखूँगा, मेरे ख्याल से लगभग यही आंसर आएगा, आया होगा जो आपने निकाला होगा। हाँ, बुक में पवन बुक में मिसप्रिंट हो सकता है 167 200 और 167 300, तो आप कैलकुलेशन देख लेना, कैलकुलेशन की वजह से या बुक में मिसप्रिंट होगा, पर हम जो कर रहे हैं वो फाइनल है। मैं ये कह रहा हूं, मुझे आप पर विश्वास है, आप जो आंसर निकाल रहे हो वो फाइनल है, आप टेंशन मत लीजिए। चलो जी, चलो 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 आगे चल रहा है। अब मैं, अब मैं नहीं ले रहा हूं इस क्वेश्चन पे डाउट, अब मैं सीधा सीधा मैं क्वेश्चन नंबर 3, डाउट्स अगर होता है तो मुझे पर्सनल मैसेज करोगे। क्वेश्चन नंबर 23 पे आइए और एक बार क्वेश्चन रीड करते हैं और देखते हैं कि हमसे बन सकता है कि नहीं बन सकता। सर 100 लाख रुपए प्रोजेक्ट में लगाना है, बिल्कुल सही बात है। रिस्क फ्री रिटर्न कितना दिया है? 7%, ठीक है जी, 7% रिस्क फ्री दिया है, 7%। और रिस्क प्रीमियम दिया है, बस रिस्क प्रीमियम कितना दिया वो भी 7%। यार मैंने 3 क्वेश्चन करवाया है, एक में हमने कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन यूज किया, हाँ सर, एक में हमने रिस्क इंडेक्स यूज किया, यस सर, और एक में रिस्क प्रीमियम दिया है। रिस्क प्रीमियम दिया तो आरएडीआर कैसे निकाल सकते हैं? 7 प्लस 7, अगर रिस्क इंडेक्स भी दे देगा तो फिर मल्टीप्लाई कर देंगे, अगर रिस्क इंडेक्स भी दे देगा तो। लाइफ ऑफ प्रोजेक्ट है 5 साल। Following are the cash flow are estimated over the, ये कैश फ्लो दे रखा है, ठीक है सर। आपको एनपीवी निकालना of the project based on the risk free rate, risk free rate से एनपीवी निकालना है और basis on the risk adjusted rate. क्या क्वेश्चन हो सकता है आपसे? हाँ, सीए इंटर का है, मैंने कब कहा, मैं तो बोल रहा हूं ना कि कुछ नहीं है कैपिटल बजटिंग, अभी तो सीए इंटर ही पढ़ा रहा हूं मैं। क्या ये क्वेश्चन हो सकता है? यस। एनपीवी कितने बार निकालना है? 2 बार। पहली बात, इतना बेवकूफी वाला काम है यार, आराम से हो सकता है, लेकिन इतना बेवकूफी वाला काम है, इसको 7% से 7% से डिस्काउंटिंग करवा ही क्यों रहे हो? टाइम पास करवा रहा है इंस्टीट्यूट। अब खुद सोचो ना, 7% से डिस्काउंट मतलब बोल रहा हूं 7 से भी कर लो और 14 से भी कर लो, क्या लॉजिक है इसके पीछे? मतलब समझ में नहीं आता कि क्यों ये क्वेश्चन डाला है बुक में, पर डाला है तो क्या फर्क पड़ता है, होमवर्क कर लेना। ठीक है सर, होमवर्क है, होमवर्क।
तो काम खत्म, आरएडीआर हमारा खत्म हो गया। सर CAPITAL BUDGETING के मुश्किल क्वेश्चन नहीं आएँगे कि आएँगे भाई, कितने क्वेश्चन आपको पता भी है बुक में, अभी तो बस बेसिस स्टार्ट हुआ है हमारा, धीरे धीरे काम चल रहा है। ठीक है सर, तो पहला क्या पढ़ रहे थे हम लोग? हम पढ़ रहे थे सर कन्वेंशनल टेक्निक्स। देवेंद्र का कहना है सर रेट जो है वो बिफोर टैक्स लेना है कि आफ्टर टैक्स, तो वो डिपेंड करता है कि केई है या weighted average cost of capital है। अभी थोड़ा सा मुझको टाइम दीजिए इसके लिए देवेंद्र, क्वेश्चन उस लेवल का आया नहीं है। केई है तो वो बिफोर टैक्स आफ्टर टैक्स का सवाल ही नहीं है। अगर डब्ल्यू ए सी सी यूज कर रहे हो, केसी यूज कर रहे हो तो वो आफ्टर टैक्स लेना पड़ेगा, उसमें केडी। अभी मैं बोलूँगा आपको कुछ समझ में आएगा नहीं, थोड़ा सा इंतजार कीजिए, CAPITAL BUDGETING में ही डिस्कस करेंगे। हाँ जी, टॉपिक पे वापस आ रहा हूँ। एक तो किया था हमने आरएडीआर, दूसरा लिखोगे certainty equivalent approach. Certainty equivalent approach. अंश का तो उस होमवर्क क्वेश्चन का भी आंसर आ गया, कोई बात नहीं। चलो जी, हाँ जी, अब सुनोगे, अब कॉन्सेप्ट है तो बिल्कुल अब मैसेज करना बंद कर दोगे, अब ध्यान से समझोगे और जब मैं बोलूँगा तभी मैसेज करोगे, ठीक है? ठीक है सर। सर ये क्या है, इसका नाम क्या है सर बताओ ना। इसका नाम है PAVAN SIR CLASSES। हाँ सर, PAVAN SIR CLASSES, ठीक है सर। और ये लोग कौन है सर? ये लोग हैं आप लोग, ठीक है, आप लोग हैं। और आप लोग अगर बैंक में पैसा जमा करते हैं।
तो आपको फिक्स डिपॉजिट पर रिस्क फ्री मिलता है। और रिस्क फ्री कितना मिलता है, मन से लिख रहा हूं, रिस्क फ्री आठ परसेंट मिलता है। आप लोगों के पास बहुत पैसा है, पैसे वाले लोग हैं, और मैं आपसे, आपके पास पैसे हैं और अगर आप बैंक में पैसा जमा करोगे तो रिस्क फ्री मिलेगा आठ परसेंट, ठीक है। अब मैं कहता हूं यार कि प्लीज मुझे पैसे चाहिए, तो आप पूछोगे ना पैसे लगा कहाँ रहे हो, मैंने कहा मैं, वैसे तो आपको एट परसेंट मिल ही रहा, मैंने कहा कि मैं, मुझे पैसे चाहिए और मुझे कितना पैसा चाहिए, मुझे चाहिए एक लाख रुपए। वापस कर रहा हूं वही सारी कहानी, सब पता है आपको, ठीक है सर। और सर इस एक लाख रुपए को आप लगाओगे कहां? मैं लगाना चाहता हूं किसी प्रोजेक्ट में, मैं किसी प्रोजेक्ट में लगाना चाहता हूं, ऐसा ले जाता हूं, हाँ जी, मैं किसी प्रोजेक्ट में लगाना चाहता हूं। प्रोजेक्ट में कौन से प्रोजेक्ट में लगा रहा है सर? मैं इसको गवर्नमेंट सिक्योरिटी में इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूं। कितने साल के लिए? एक साल के लिए। और मैं कह रहा हूं कि एक साल बाद मुझे कैश फ्लो कितना मिलेगा, एक साल बाद, और एक ही साल का प्रोजेक्ट है, एक साल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं, और एक साल बाद मुझे कैश फ्लो मिलेगा एक लाख, वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड। क्या मुझे आप लोग मुझे पैसे देने को तैयार हो जाओगे? ध्यान से समझना, आपके पास पैसे एक लाख रुपए, आप बैंक में जमा करते हो तो फिक्स डिपॉजिट आठ परसेंट आपको मिलेगा मिलेगा। और मैं कहता हूं कि इसको अगर मैं प्रोजेक्ट में लगाता हूं तो मुझे मिलेगा एक लाख बारह हजार। प्लीज मुझे पैसे चाहिए। और क्या ये पक्का मिलेगा? ये पक्का मिलेगा। तो आप कहोगे कि ठीक है ना सर, आठ परसेंट इधर से कमाएंगे, आठ परसेंट आप हमारे अपने हो। हाँ जी सुनोगे, आप हमारे अपने हो सर, तो ठीक है हम देने को तैयार हैं, पर यह बताओ आप एनपीवी निकाल के बताइए, अगर एनपीवी पॉजिटिव है तो हम प्रोजेक्ट करने को तैयार हैं। मैंने कहा ठीक है भाई, कोई दिक्कत थोड़ी ना। एनपीवी बेटे सामने वाला जब बैंक से आप पैसा मांगते हो ना किसी प्रोजेक्ट के लिए, तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट भी देनी होती है। तो मैं प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना रहा हूं, मैं बना, बता रहा हूं कि कैसे काम होगा, एनपीवी पॉजिटिव आएगा कि नेगेटिव आएगा, और मैं एनपीवी निकालने को तैयार हूं। और देखो मैंने एनपीवी कैसे निकाला।
एनपीवी इज इक्वल टू, आपको भी मालूम है पीवीसीआई माइनस, तो सर एक one lakh twelve thousand divided by, ये पैसा कब मिलेगा, पैसा कब मिलेगा, एक साल बाद, तो डिस्काउंटिंग तो करना पड़ेगा। डिस्काउंटिंग किस रेट से करूँगा, डिस्काउंटिंग किस रेट से करूँगा, एट परसेंट या ट्वेल्व परसेंट? डिस्काउंटिंग किस रेट से किया जाए? ये पक्का पक्का मिलने वाला है, रिस्क फ्री। बच्चे, एक बच्चे का आंसर आया है ट्वेल्व परसेंट, किसी का आ रहा है एट परसेंट, बहुत सारे बच्चों का आ रहा है एट परसेंट। बिल्कुल, क्योंकि इन लोगों से मुझे पैसे किस रेट पे मिल रहा है, एट परसेंट पे। इसी को मैं आर एफ बोल दूँ या यही मेरे लिए कॉस्ट ऑफ कैपिटल हो जाएगा। ओके सर, ओके सर, बात समझ में आ रहा है। इट मीन्स डिस्काउंटिंग किससे होगा, एट परसेंट से। और माइनस कितना करोगे सर, माइनस एक लाख, तो एनपीवी आ गया। और एनपीवी कितना आ गया, one lakh twelve thousand divided by one point zero eight minus one lakh, तो सर ये आ गया रुपीस थ्री सेवन जीरो फोर। ठीक है यहां तक? हाँ सर यहां तक ठीक है। अब आगे चलो, अब आगे बिल्कुल मुझे ना आपका ध्यान, ध्यान से बात करनी है। ठीक है सर, अब मैं कहना चाहता हूं कि सुनो, मैं किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा हूं, मैं अपनी क्लासेस में पैसा लगाने का सोच रहा हूं। सर क्लासेस किस चीज की है? क्लासेस है मेरी C A, C S, C M A की क्लासेस है। क्लासेस में पैसा लगाने का सोच रहा हूं। प्लीज अब, अब मुझे ना आपके साथ की जरूरत है। और सर पैसा कितना मिलेगा? बड़ा सारा पैसा मिलेगा। मैं कह रहा हूं कि मुझे वन लाख नाइन्टी थाउजेंड मिलेगा, वन लाख नाइन्टी थाउजेंड। ध्यान से सुनोगे, ध्यान से सुनोगे मेरी बात। वन लाख नाइन्टी थाउजेंड मिलेगा मुझे एक साल बाद। ये पक्का है या इसमें रिस्क है? ये रिस्की कैश फ्लो है कि पक्का पक्का मुझे वन लाख नाइन्टी थाउजेंड मिलेगा? क्वेश्चन बस इतना है, जवाब चाहिए। पक्का वन लाख नाइन्टी थाउजेंड मिलेगा कि रिस्क है? सर हो ही नहीं सकता कि पक्का मिलेगा, इसमें रिस्क है। रिस्क है?
ठीक है सर, आंसर। और मैं कहता हूं कि प्लीज सुनो ना बच्चों, सुनो ना, प्लीज मुझे पैसे चाहिए। कितना चाहिए? वन लाख। और प्लीज मुझे एट परसेंट के हिसाब से उधार दे दो, एट परसेंट के हिसाब से, और मैं क्लासेस में लगाना चाहता हूं। प्लीज बच्चों मुझे पैसे चाहिए और रेट सिर्फ एट परसेंट में आपको आठ परसेंट ही दूंगा, एट परसेंट ही दूंगा और पैसा मिलेगा और बड़ा सारा पैसा ले-, मिलेगा, वन लाख नाइन्टी थाउजेंड। क्या आप लोग तैयार हो जाओगे? नहीं सर, मैं कहता हूं प्लीज आप एट परसेंट, बोले एट परसेंट के हिसाब से नहीं, एट परसेंट गलत बात है। आप पहले ये बताओ इसमें रिस्क है कि नहीं। हम तो तभी पैसे देंगे जब आप कैश फ्लो रिस्क आठ, एट परसेंट के हिसाब से तभी देंगे। सुनोगे ध्यान से, एट परसेंट के हिसाब से सर तभी दो देंगे जब आप ये बताओ कि एक लाख नब्बे हजार आपको क्या लग रहा है। मैंने कहा ये मेरा एक्सपेक्टेड है, जैसा क्लासेस चल रही है उसको देखते हुए मुझे वन लाख नाइन्टी थाउजेंड आ जाएगा। बोले नहीं हमको नहीं लगता। मैंने कहा आपको क्यों क्या लगता है? बोले हमको ऐसा लगता है वन लाख नाइन्टी थाउजेंड तो एक अनुमान है, रिस्क है। मैं कहता हूं कि इसमें से हटाओ, रिस्क हटाना है, और मैं कितना वन लाख नाइन्टी थाउजेंड नहीं आएगा, इससे, इससे एटी परसेंट पैसा ही आएगा, एटी परसेंट पैसा ही आएगा। ये किसको लग रहा है? आपको। बोले वैसे अगर आप वन लाख नाइन्टी थाउजेंड की बात कर रहे हो, प्लीज थोड़ा सा अभी थोड़ा सा, अ, मैसेज नहीं करोगे, पहले मेरी बात सुन लीजिए सारी चीजें। वन लाख नाइन्टी थाउजेंड आएगा, रिस्क है, तो आप लोग जो पैसा लगाओगे वो एट परसेंट मुझसे नहीं चाहोगे। वो आप कह रहे हो कि सर कम से कम फिफ्टीन परसेंट आपको देना पड़ेगा। इट मीन्स क्योंकि इसमें रिस्क है तो डिस्काउंटिंग रेट जो लेना पड़ेगा वो कितना लेना पड़ेगा, R A D R, risk adjusted discounting rate लेना पड़ेगा। ठीक है सर, बात समझ में आती है। मैंने कहा यार सुनो ना, ये फिफ्टीन परसेंट नहीं, मुझे चाहिए एट परसेंट के हिसाब से। बोले अगर एट परसेंट के हिसाब से चाहिए ना, आ, क्लासेस लैग हो रही है तो मैं थोड़ा सा रुक जाता हूं, एक सेकेंड। हम्म, कंफर्म करो भाई। ब्रेक ले सकता हूं यहाँ पर, ब्रेक कभी नहीं ले सकता। एक बार फिर से कंफर्म कर दो अगर प्रॉब्लम है। मैंने रीस्टार्ट किया, रिफ्रेश किया है, अगर प्रॉब्लम अभी भी है तो फिर मैं ब्रेक ले लूंगा।
ठीक है, चलो बहुत ज्यादा बातें ना किया जाए, बिल्कुल सिंपल वे में समझा रहा हूं, बिल्कुल सिंपल वे में बात करेंगे, बिल्कुल सिंपल वे में, ज्यादा टेक्निकल बातें नहीं करूंगा आपके साथ, ठीक है सर। तो मैं ये कह रहा हूं कि ये जो कैश फ्लो है ये रिस्की कैश फ्लो है, हाँ सर, इसलिए डिस्काउंटिंग रेट आप मुझसे कितना चाह रहे हो, 15%। मैंने कहा यार पक्का पक्का कुछ डिसाइड हो सकता है क्या? हाँ सर, पक्का पक्का पता लग सकता है। और मैं कह रहा हूं कि पक्का पक्का वैसे तो देखा जाए तो वन लाख नाइन्टी नाइन्टी थाउजेंड मिलेगा, हमारा अनुमान है कि वन लाख नाइन्टी थाउजेंड तो आएगा आएगा, पर मैंने कहा यार कुछ ना कुछ ऐसा है कि यार ऐसा है कि यार 80% तो पक्का पक्का मुझे मिल जाएगा, 80% मिलेगा। तो 80% वन लाख नाइन्टी थाउजेंड का 80% करो कितना आ गया, one lakh fifty two thousand, one lakh fifty two thousand. क्या मैंने रिस्क हटा दिया है? यस। टोटल कितना आ रहा था रिस्की कैश फ्लो 1,90,000, पर मैंने कहा पक्का पक्का तो यार 1,52,000। सर ये 80% आया कहां से, यही डिस्कस करना, यही डिस्कस करना करूंगा, थोड़ा सा रुक जाओ, टेक्निकल इश्यू आ रहा तो मैं आपके साथ ज्यादा बात नहीं कर पा रहा हूं, ये रुक जाइए। सर 1,90,000 क्या रिस्क था? यस। मैंने कहा पक्का 80% तो मिलेगा, तो कितना आ गया 1,50,000, 52,000। मैंने कहा 1,52,000 कोई रोक नहीं सकता। बस सवाल ये है कि क्या इसमें रिस्क है? यस। और मैंने उसको 80% से मल्टीप्लाई कर दिया तो आया 1,52,000। तो क्या 1,52,000 से रिस्क हटा दिया? यस। आपके मन में एक क्वेश्चन आएगा कि 80% आया कहां से, वही डिस्कस कर रहा था, पर अभी मैं थोड़ा रुका हुआ हूं, आप चिंता मत करो। तो 1,52,000 आया, तो 1,52,000 को अब मैं डिस्काउंटिंग किस रेट से करूंगा, 15% से किया जाए कि 8% से किया जाए, बस सवाल इतना है, उसके बाद सोचा जाएगा कि क्या करना है। 1,52,000 को डिस्काउंटिंग किस रेट से करना चाहिए, 15% से या फिर 8% से? आंसर चाहिए जल्दी से। पढ़ा हुआ है सीए इंटर में, ऐसा तो है नहीं है कि नहीं पढ़ा हुआ है, जवाब चाहिए जल्दी से। आंसर आ रहा है 8%, निशांत का आंसर आ रहा है 15%, चंद्रकांत का भी आंसर है 15%, शुभांशु का 8%। इस कैश फ्लो को किस रेट से डिस्काउंटिंग कर रहे थे सर? इस कैश फ्लो को हम डिस्काउंटिंग कर रहे थे 15% से। अब इसमें हमने रिस्क हटा दिया, रिस्क को हटा के मैंने कहा पक्का पक्का 80% मिलेगा। बात सुनो, बात सुनो मेरा, पक्का पक्का 80% मिलेगा। सर पक्का आया कहां से? मैंने कहा ना उस मैटर पे भी मुझे डिस्कशन करना ही नहीं है, पक्का पक्का 152। अब बताओ इसमें रिस्क है या नहीं है? 1,52,000 में रिस्क है कि नहीं है?
वन लाख नाइन्टी थाउजेंड में रिस्क था कि नहीं था? था। और वन लाख फिफ्टी टू थाउजेंड में रिस्क है कि नहीं है? सर नहीं है, इसलिए इसको डिस्काउंटिंग किससे करेंगे? एट परसेंट से। तो मुद्दे की बात यह है, आपने इन्फ्लेशन पढ़ा, मुझे साथ चाहिए अब आपका, आपने इन्फ्लेशन पढ़ा, यस। रियल कैश फ्लो होता था, रियल कैश फ्लो याद है? रियल कैश फ्लो, हाँ सर। रियल कैश फ्लो का मतलब क्या होता था? विदाउट इन्फ्लेशन। तो उसको डिस्काउंटिंग किससे करते थे सर? रियल डिस्काउंटिंग रेट से। एग्री? हाँ सर। एक पड़ा था नॉमिनल कैश फ्लो, हाँ सर नॉमिनल कैश फ्लो, उसको डिस्काउंटिंग किससे करते थे? नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट से। इससे भी एग्री है? यस। अगर मैं कहता हूं इन्फ्लेशन नहीं लेना है, इन्फ्लेशन नहीं लेना तो इसमें इन्फ्लेशन नहीं आएगा, तो इसमें भी इन्फ्लेशन नहीं आएगा। हाँ सर। अगर इन्फ्लेशन लेना है, इन्फ्लेशन को कंसीडर करना है, तो इसमें भी इन्फ्लेशन आएगा, इसमें भी इन्फ्लेशन आएगा। मानती हो इस बात को? हाँ सर, ये भी पता है हम लोगों को। फिर हमने क्या किया, हमने कहा किया कैश फ्लो रिस्की कैश फ्लो है, ऐसे कैश फ्लो जिसमें रिस्क है, तो उसको हम डिस्काउंटिंग किससे करते थे? आरएडीआर, मतलब रिस्क लेते थे। हाँ सर, इसमें रिस्क होता था तो इसमें भी क्या जोड़ देते थे? रिस्क प्रीमियम ऐड कर देते थे। एग्री ना यार? आरएडीआर अगर रिस्की कैश फ्लो तो डिस्काउंटिंग किससे करते थे? रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट से। ठीक है सर। और एक बात अगर मैं कहूं, कहूं अगर रिस्क फ्री कैश फ्लो है, रिस्क फ्री कैश फ्लो, तो उसको डिस्काउंटिंग किससे करेंगे सर? रिस्क फ्री रेट से डिस्काउंटिंग करेंगे। हाँ सर, इट मींस ना तो इसमें रिस्क होगा ना तो इसमें रिस्क होगा। सवाल बस सिंपल सा है। हाँ, ये रिस्क फ्री कैश फ्लो आया कैसे, बस मुझे ये समझाना है, इसके लिए बस थोड़ा सा रुक जाइए, इसके लिए वेट कीजिए। एक यूटिलिटी फंक्शन है वो मुझे समझाना, अभी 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 सिंपल लैंग्वेज में मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ठीक है सर।
तो पहले लिखवा देता हूं थोड़ा बहुत, फिर मैं बात करूं तो ज्यादा अच्छा, एग्जाम्पल के साथ समझाऊं तो ज्यादा अच्छा, ऐसे समझ में नहीं आएगा, जितना मैं बोलूंगा आप उतना ज्यादा क्वेश्चन पूछोगे। तो हम क्या पढ़ रहे थे सर? हम पढ़ रहे थे सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच। उसमें लिखोगे फॉलोइंग स्टेप्स, मैं लिखवा रहा हूं, अब मैं कुछ सुनना नहीं चाहता, अब जो भी बात करेंगे वो एग्जाम्पल के साथ करेंगे। तो certainty equivalent approach, following steps are applied to calculate NPV as per certainty equivalent approach. Step number 1, calculate risk free cash flows. Calculate risk free cash flows. और risk free cash flow is equal to expected cash flow into ये 80%। सर ये 80%, 80% को 0.8 बोला जाता है, इसको बोला जाता है सर्टेनिटी कोएफिशिएंट। खैर ये आएगा कहां से वो बाद में डिस्कस करेंगे, बस मैंने कहा मैं उसी के लिए, बस वही एक पॉइंट है जो मुझे आपको समझाना। Certainty equivalent, CE, certainty equivalent.
Step number two, calculate NPV using RF as a discounting rate. अभी कुछ समझाया नहीं है, अभी बस लिख लो, उसके बाद एग्जाम्पल से बात करेंगे। हाँ जी, लिख लिया हो तो मैं आगे चल रहा हूं। लिख लिया है? यस। एग्जाम्पल से ही बात करेंगे सब कुछ। Example, cost of project one lakh twenty thousand, ठीक है sir. Year expected cash flow, first year eighty thousand, second year ninety two thousand, third year seventy eight thousand. First year में एक्सपेक्टेड है, तीन ही साल का प्रोजेक्ट है, फर्स्ट ईयर में एटी थाउजेंड आएगा, सेकंड ईयर में नाइन्टी टू थाउजेंड आएगा, थर्ड ईयर में सेवेंटी एट थाउजेंड आएगा। सर ये पक्का पक्का आएगा कि नहीं? ये एक्सपेक्टेड है। अगर सिर्फ इसी को डिस्काउंटिंग करना होता तो मैं रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग करता, पर यहां मैं आपको सर्टेनिटी इक्विवेलेंट दे देता हूं।
तो अब मुझसे पूछा गया कि फर्स्ट ईयर में कितना आएगा, एटी थाउजेंड अनुमान है। बोले अनुमान छोड़ो यार, एटी थाउजेंड में तो रिस्क है, पक्का पक्का बता सकते हो कि यार आपको इतना तो मिनिमम मिलेगा? यस, बस अभी हम कहाँ फ-, फंसे हुए, बस एक जगह की पक्का पक्का पता कैसे लगता है, बस वही बात है। पर अभी उसके बिना भी हमारा क्वेश्चन होगा, पहले मैं उसके नहीं, प्रोबेबिलिटी नहीं बोल सकते, प्रोबेबिलिटी को यूज करके काम होता है, वो एक, अ, चीज है हमारे सिलेबस में नहीं है, पर एक क्वेश्चन डाला हुआ है जिसका नाम है यूटिलिटी फंक्शन। शुभ, तो वहां उस मैटर पे मैं बात करूंगा, थोड़ा सा बस मुझे टाइम दीजिए। सीई का मतलब प्रोबेबिलिटी नहीं है, तो सर एटी थाउजेंड, हाँ, लेकिन प्रोबेबिलिटी को ही यूज करके सीई निकलता है। सीई निकालने के लिए हमारे सिलेबस में नहीं है, पर एक क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन के थ्रू आपको सारी चीजें समझ में, ठीक है, उसी सीक्वेंस में चल रहा हूं जिस सीक्वेंस में आईसीएआई ने काम किया। तो सर अस्सी हजार पक्का आएगा कि अस्सी हजार पक्का नहीं आएगा, एटी थाउजेंड पक्का नहीं आएगा, पर मुझे उम्मीद है कि इसका फर्स्ट ईयर में एटी थाउ-, एटी परसेंट तो कंफर्म है हमको मिलेगा। एटी परसेंट को हम पॉइंट एट बोल सकते हैं। ये क्वेश्चन में दिया रहेगा, आप चिंता ना करो। इसका कैलकुलेशन कैसे होता है वो मैं सिखाऊंगा, ठीक है सर। और सर सेकेंड ईयर में, सेकेंड ईयर में सेवेंटी परसेंट तो पक्का पक्का कंफर्म है। और सर थर्ड ईयर में, थर्ड ईयर में पॉइंट फाइव मिलेगा, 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 मिलेगा पॉइंट फाइव। और रिस्क फ्री रेट दे रखा है six percent per annum. Calculate NPV using certainty equivalent approach. अब बस मुझे इतना बताओ, मैं फिर से बोल रहा हूं, इस मैटर पे अभी हम डिस्कशन नहीं कर रहे कि ये आता कैसे। अभी ये मान के चलो कि ये दिया हुआ है, तो क्या इस जो एक्सपेक्टेड कैश फ्लो उसको सिक्स परसेंट से हम डिस्काउंटिंग कर सकते हैं? नहीं सर, हम सिक्स परसेंट से उसी चीज, उसी कैश फ्लो को डिस्काउंटिंग कर सकते हैं जिसमें रिस्क ना हो, रिस्क फ्री हो। तो अब जब मैं बोल ही रहा हूं कि यार एटी थाउजेंड का पॉइंट एट पक्का आएगा, रिस्क नहीं है उसमें, तो काम हो सकता है। हालांकि अभी भी बच्चों को लग रहा है कि सर कैसे रिस्क नहीं है, वो मैं बा-, मैंने कहा ना उसके लिए आपको रुकना है। तो सबसे पहला काम है कि मुझे एक्सपेक्टेड कैश फ्लो को कन्वर्ट करना पड़ेगा सर्टेन कैश फ्लो में, रिस्क फ्री कैश फ्लो में।
और रिस्क फ्री कैश फ्लो को डिस्काउंटिंग किससे करना पड़ेगा? 6% से। तनिष्क का आंसर भी आ गया है, बहुत अच्छी बात है। अब हम क्या कर रहे हैं? कैलकुलेशन ऑफ एनपीवी। तो स्टार्ट करें। यस सर, यही कर लेते हैं सर हम लोग। हाँ जी, लिखोगे कैलकुलेशन ऑफ एनपीवी। आंसर आ चुका है बच्चों का, मेरी उतनी स्पीड नहीं है, मैं पहुँच रहा हूँ वहाँ तक। आंसर आ चुका है 30428 कहना है, 304338, ठीक है, चल जाएगा। तो सबसे पहले क्या आएगा? ईयर, और ईयर क्या क्या आ जाएगा सर? ईयर आ जाएगा 1 2 3। फिर क्या आएगा सर? एक्सपेक्टेड कैश फ्लो। मैं इसी में सब कर दे रहा हूं क्योंकि एग्जांपल है तो चल जाएगा। सर एक्सपेक्टेड कैश फ्लो कितना है? फर्स्ट ईयर का 80,000, सेकेंड ईयर का है 92,000 और थर्ड ईयर का है 78,000। सर उसके बाद क्या होगा? उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे हम सर्टेनिटी इक्विवेलेंट से, जो कि है 0.8, और यहाँ कितना है 0.7 और यहाँ कितना है 0.5। तो जो कैश फ्लो आएगा उस कैश फ्लो का नाम क्या रहेगा? उस कैश फ्लो का नाम रहता है सर्टन कैश फ्लो, या उसको मैं बोल सकता हूँ रिस्क फ्री कैश फ्लोस। और रिस्क फ्री कैश फ्लो कितना कितना आएगा सर? चेक कर लेते हैं रिस्क फ्री कैश फ्लो कितना कितना आएगा। सर 80,000 इंटू 0.8, 64,000, 92,000 इंटू 0.7, 64,400 और 78,000 इंटू 0.5, 39,000। अब ये आ गया हमारा रिस्क फ्री कैश फ्लो। इसका प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर किस रेट से डिस्काउंटिंग करेंगे? 6% से। मैं फैक्टर से कर रहा हूं, ठीक है जी, सही है। Thank you Shubhanshu. 1 divide 1.06 sir 0.943।
पॉइंट एट नाइन जीरो और पॉइंट एट फोर जीरो। तो अब यहाँ जो आएगा वो आएगा हमारा प्रेजेंट वैल्यू। चेक कर लेते हैं कितना कितना आएगा प्रेजेंट वैल्यू। 64,000 इंटू पॉइंट नाइन फोर थ्री, सर ये आ गया 60352, सिक्सटी फोर फोर हंड्रेड इंटू पॉइंट एट नाइन, फाइव सेवन थ्री वन सिक्स और थर्टी नाइन थाउजेंड इंटू पॉइंट एट फोर, थ्री टू सेवन सिक्स जीरो, सबका टोटल मारेंगे। Six zero three five two plus five seven three one six plus थ्री टू सेवन सिक्स जीरो, तो ये आ गया वन फाइव जीरो, वन फाइव जीरो फोर टू एट। दिस इज पीवीसीआई, माइनस कर देना पीवीसीओ, कितना पैसा लग रहा है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, तो ये आ गया हमारा एनपीवी। एनपीवी आ गया थ्री जीरो फोर टू एट एनपीवी। ठीक है, ठीक है सर। वैसे तो कॉन्सेप्ट में कुछ है नहीं है सर, क्वेश्चन में कुछ नहीं है, बस एक चीज जो हमको समझना है, सिर्फ एकमात्र चीज जो आपको मुझे समझाना है वो है सर्टेनिटी इक्विवेलेंट, ये कैसे आता है। हालांकि ये क्वेश्चन में हर क्वेश्चन में दिया रहेगा, पर, अ, कॉन्सेप्चुअल यार समझना तो जरूरी है, आखिर है क्या चीज। ठीक है, हो गया। हाँ सर, एक क्वेश्चन कर रहे हैं, एक दो क्वेश्चन करेंगे, एक टॉपिक करवाऊंगा मैं यूटिलिटी फंक्शन का रख के, उसमें सर्टेनिटी इक्विवेलेंट की हम लोग बात करेंगे। वैसे भी आ जाइए जल्दी से, बहुत ज्यादा टाइम हमने। क्वेश्चन नंबर 24 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 24, कुछ क्वेश्चन पूछने वाला हूं, कुछ क्वेश्चन पूछने वाला हूं और धीरे-धीरे हम इस टॉपिक यहां पहुंचेंगे। कुछ क्वेश्चन पूछने वाला हूं।
कैलकुलेशन सबसे हो जाएगा, कैलकुलेशन में दिक्कत नहीं है। कुछ क्वेश्चन है जो आपके साथ डिस्कशन करने वाले हो। पहला, ये क्वेश्चन भी क्या सीए इंटर का है? यस। तो सर ये क्या हमारे स्टडी मटेरियल में भी है? यस। स्टडी मटेरियल का तो सारा क्वेश्चन करना ही करना है। सुनो मेरी बात समझो अच्छे से, अब मैं जो बोलने बजा रहा हूं, जिन लोगों का देखो सुनो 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 मेरा पास्ट एक्सपीरियंस, जब जब भी न्यू सिलेबस आया तब तब क्या हुआ सुनोगे बच्चों। जब जब भी न्यू सिलेबस आया है, अगर सुन रहे हो तो या क्वेश्चन ही कर लेते सर, पहले क्वेश्चन करेंगे फिर आपकी बात सुनेंगे। हाँ जी, तो पढ़ते हैं। The Textiles Manufacturing Company Limited is considering one of the two mutually exclusive proposal. दो प्रपोजल हो गए, सिंपल सी बात है, दोनों में से कोई एक करना है। प्रोजेक्ट एम और एन, इसमें पैसा कितना लग रहा है? एट लाख फिफ्टी थाउजेंड, और इसमें कैसा कितना पैसा लग रहा है? Eight lakh twenty five thousand. Rahul मैं पक्का पहले बताने वाला था, पर क्योंकि बच्चे इतने समझदार हैं वो सुनेंगे ही नहीं मेरी बात, वो कहेंगे सब आप अपनी बात बाद में छोड़ो, सबसे पहले ये क्वेश्चन, क्योंकि मैं बोलूंगा ना तो बच्चे क्वेश्चन बनाने में मतलब पढ़ने में बहुत अच्छे हैं, इसलिए पहले डिस्कस ही कर लेना यार क्वेश्चन, फिर बात करेंगे। तो प्रोजेक्ट एम में पैसा लगने वाला eight lakh fifty thousand, project N में पैसा लग रहा है एट लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ठीक है जी, आगे आगे। हाँ निशिता, मैं पक्का अभी बात करूंगा, मुझे बस थोड़ा सा टाइम दे दे, एक बार इसको डिस्कस कर लेते हैं। अब आगे क्या लिखा है, certainty equivalent approach is used in incorporating risk in capital budgeting decision. Current yield on government bond कितना दे रखा है, सिक्स परसेंट। गवर्नमेंट बॉन्ड का यील्ड दे रखा है छह परसेंट, और उसी को आपको कौन सा रेट लेना है, रिस्क फ्री रेट लेना है। ठीक है सर, प्रोजेक्ट एम और प्रोजेक्ट एन का पैसा कितना लगेगा ये तो बता दिया है, साथ में आपको कैश फ्लो भी दिया है, first year second year third year का कैश फ्लो साढ़े four lakh fifty thousand, five lakh, five lakh. और मैंने आपसे पहले ही बोला था ना ये दिया रहता है, हालांकि इसका कैलकुलेशन हमको सीखना है, पर ये अभी दिया हुआ है। ठीक, तो बताओ प्रोजेक्ट एम में फर्स्ट ईयर में आएगा four lakh fifty thousand, this is expected cash flow. CE से मल्टीप्लाई करने से क्या आएगा, रिस्क फ्री कैश फ्लो। और रिस्क फ्री कैश फ्लो का डिस्काउंटिंग किससे करेंगे, सिक्स परसेंट से। ऐसे ही प्रोजेक्ट एन का भी दिया हुआ है, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर दिया तो कसम खा लो कि अगर फैक्टर दिया है तो फैक्टर से ही मल्टीप्लाई करेंगे। सबसे पहले पूछ रहा है कि कौन सा प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए, क्या निकालना होगा, एनपीवी।
एनपीवी निकाला जा सकता है क्या आपसे? क्या मुझे ये फर्स्ट पॉइंट सब कुछ समझाने की जरूरत है या नहीं है? फर्स्ट वाला पॉइंट वापस करवाऊं सारी चीजें। सबसे पहले कैश फ्लो को सीई से मल्टीप्लाई करके सर्टन कैश फ्लो निकाले और सर्टन कैश फ्लो या रिस्क फ्री कैश फ्लो को डिस्काउंटिंग किससे करें? सिक्स परसेंट से। मेरे ख्याल से इस पॉइंट को हमें करने की जरूरत है या फिर आप हो जाएगा? ठीक है सर, हो जाएगा सर, हो जाएगा। पॉइंट नंबर वन में कोई इश्यू नहीं है सर। हाँ हाँ रोहन, इजी लग रहा है। अब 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 सुनो सुनो, कॉन्सेप्ट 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 कॉन्सेप्ट्स पे आते हैं, क्योंकि मुझे पॉइंट नंबर टू डिस्कस करना है। पॉइंट नंबर टू डिस्कस करना, अभी रुक जाओ, वो लास्ट वाले पॉइंट में फंसते हो। हाँ सर बताइए। पहला जवाब देना सोच के, यह है जीरो पीरियड, ठीक है सर, यह है फर्स्ट ईयर, यह है सेकंड ईयर और ये थर्ड ईयर, ठीक है। हाँ जी ध्यान से सुनोगे भाई, ध्यान से, ध्यान से सुनना मेरी बात। यार मुझे मालूम है कि फर्स्ट ईयर में मेरा एक्सपेक्टेड कैश फ्लो है एटी थाउजेंड, सेकेंड ईयर में है नाइन्टी थाउजेंड और थर्ड ईयर में है सेवेंटी थाउजेंड। मन से लिखा है, ये मत पूछना कि ये आया कहां से, मन से लिखा हूं, मन से, ठीक है। अब जब मैं आज खड़ा हूं तो मैं सोच रहा हूं यार फर्स्ट ईयर में मुझे, क्योंकि मैं एक साल बाद का देख पा रहा हूं कि क्या हो सकता है, और मुझे क्योंकि यार मेरी, मेरी क्लासेस चल रही है तो मुझे फर्स्ट एक साल में क्या होने वाला मैं इसका ज्यादा अच्छे से अनुमान लगा सकता हूं। और मैंने कहा यार एटी थाउजेंड है ना, तो पक्का पक्का ऐसा लग रहा है कि इसका मुझे अस्सी परसेंट तो पक्का पक्का आएगा, क्योंकि मुझे मालूम है एक साल पास में है पॉइंट एट। अच्छा, अब जब मैं सेकेंड ईयर का सोच रहा हूं कि यार दो साल बाद कितना आएगा, वैसे तो कैश फ्लो को देख के तो ये तो एक्सपेक्टेड है नाइन्टी थाउजेंड। सेकेंड ईयर में, सेकेंड ईयर में ये सर्टेनिटी इक्विवेलेंट।
पॉइंट एट से कम आएगा कि ज्यादा आएगा? सोच समझकर जवाब देना। सर्टेनिटी सेकेंड ईयर में कम या ज्यादा, पॉइंट एट से कम या ज्यादा सेकेंड ईयर में। फर्स्ट ईयर में कद को तो मैं देख पा रहा हूं पॉइंट एट, हाँ बस धीरे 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 लो आएगा सर, लो, दिल खुश कर दिया, क्योंकि यार दो साल को देखने में थोड़ी सी तकलीफ हो रही है। और अगर कोई कहे कि दस साल बाद क्या होगा, तो भाई कैसे दस साल बाद, बिल्कुल सही यार, समझदार बच्चे सबके सब। सेकेंड ईयर में जनरली बोल रहा हूं, जनरली सर्टेनिटी पॉइंट एट से कम रहेगी, हाँ, और थर्ड ईयर की सर्टेनिटी और भी कम रहेगी। जितने ज्यादा दूर जाते जाओगे सर्टेनिटी कम होते जाएगी, ये बात तो समझ में। पर मैंने कहा जनरली, आईसीएआई का कोई यकीन मत करना, पता लगा कि उसने उठाकर दे दिया, सर कितना दे दिया, यहां का पॉइंट नाइन दे दिया, और आप कहोगे वाह, लिखकर आगे की क्वेश्चन गलत है। आईसीएआई कहेगा कि ठीक है भाई अगले अटेम्प्ट में सही करके पहुंचाता हूं, ज्यादा दिमाग मत चलाना। ये तो मैंने थोड़ा सा समझा दिया कि हाँ सर ठीक है ठीक है। तो जनरली ऐसा होता है, जनरली, ठीक है सर। इसलिए पहला सर्टेनिटी ज्यादा है, फिर कम है, फिर कम है, ये बात तो हमको समझ में आई। ठीक है, मैं फिर से बोल रहा हूं कि इस पे चैलेंज मत कर देना, इंस्टीट्यूट को चैलेंज मत करना। दूसरा पॉइंट ध्यान से, ये, ये और भी काम की चीज है। अगर ध्यान से देखो फर्स्ट ईयर के श-, इसमें प्रोजेक्ट एम का फर्स्ट ईयर में पक्का पक्का कितना आएगा, पॉइंट एट, हाँ सर। जबकि प्रोजेक्ट एन में कितना आएगा, पॉइंट नाइन, हाँ सर, इसमें पॉइंट एट, इसमें पॉइंट नाइन। कौन सा ज्यादा रिस्की है, क्या लग रहा है, जिसका सर्टेनिटी कम है कि जिसका सर्टेनिटी ज्यादा है, कौन सा ज्यादा रिस्की है? सोच समझ के फिर से जवाब दे दो। जिसमें सीई कम है वो ज्यादा रिस्की है कि जिसमें सीई ज्यादा है वो ज्यादा रिस्की है? रिस्की कौन सा ज्यादा है? निशिता का कहना है एम, अमित का भी कहना है सर प्रोजेक्ट एम ज्यादा रिस्की है। किशन का भी यह कहना है कि प्रोजेक्ट एम ज्यादा रिस्की है सर। हाँ सभी बच्चे सर सीधी सी बात यह है, जिसका सर्टेनिटी कम, मानते हो? हाँ, तो सर उसमें रिस्क ज्यादा, लो सर्टेनिटी मोर रिस्क।
ठीक है, प्रोजेक्ट एम ज्यादा रिस्की है सर, सी लेस है मतलब ज्यादा रिस्की है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अभी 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 काम की चीज है। अगर मुझे risk adjusted discounting rate use करना होता, अगर मुझे, अब भूल जाओ सी को, मैं कह रहा हूं इसको देखकर बताओ, कौन, अगर मुझे आरएडीआर यूज करना होता तो किस प्रोजेक्ट में आरएडीआर का ज्यादा रेट लेता, हायर रेट? प्रोजेक्ट एम में ज्यादा हायर, ज्यादा रेट लेता कि एन में ज्यादा रेट लेता? अगर आरएडीआर यूज करना होता तो किस प्रोजेक्ट में रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट ज्यादा यूज करता, प्रोजेक्ट एम में कि प्रोजेक्ट एन में? निशिता का कहना एन, दीपक एम, सभी बच्चों का एम आ रहा, निशिता का फिर से वापस एम आ गया, आशीष का भी एम आ गया, यस, अंश का भी एम है, दीपक का भी प्रोजेक्ट एम है, मतलब बात आपको समझ में आ गई। किशन का भी एम है। सर बात क्या समझ में आ गई? बात बड़ी सिंपल सी है, जिसमें सर्टेनिटी इक्विवेलेंट कम उसमें रिस्क ज्यादा, जिसमें रिस्क ज्यादा उसमें रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट क्या ले लोगे ज्यादा। इसमें किसी को कोई तकलीफ तो नहीं है? हाँ सर, प्रोजेक्ट एम में ज्यादा आरएडीआर यूज करेंगे, हायर आरएडीआर यूज करेंगे, उसकी वजह है कि ये रिस्क ज्यादा है। बेहतरीन। तो अब पॉइंट नंबर टू पढ़ने की कोशिश करते हैं कि पॉइंट नंबर टू में लिखा क्या है। वन तो हो जाएगा, वन की समस्या थी ही नहीं मुझे। Point number two, if risk adjusted discounting rate method is used, अगर हम आरएडीआर यूज करते, अगर हम आरएडीआर यूज करते तो किस प्रोजेक्ट को हायर रेट से डिस्काउंटिंग करते और क्यों करते? यस का कहना है सर एक बार फिर से एक्सप्लेन कर दोगे क्या? मेरा बस ये कहना है सर्टेनिटी इसमें कम है, सर्टेनिटी मतलब यार पक्का पक्का आने के चांसेस कम है, इसमें कम है, इसमें इधर तो ज्यादा पक्का है, इधर कम पक्का है। ठीक है सर, तो इसका मतलब सर इधर जो है ये कम, कम है, कम सर्टेनिटी है, कम सर्टेनिटी मतलब कम सर्टेनिटी मतलब रिस्क ज्यादा, और रिस्क ज्यादा तो आरएडीआर भी ज्यादा लेना पड़ेगा।
मेरे ख्याल से सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा, और जिनको नहीं आया मैं फिर से बोल रहा हूं कि पर्सनल मुझे कॉल करोगे तो मैं समझा दूंगा। मेरे ख्याल से सभी बच्चों को समझ में आ गया है। तो फाइनली ये वाला पॉइंट कर लोगे। अगर आर ए डी आर यूज करना होता तो किस प्रोजेक्ट को हम ज्यादा, अ, आर ए डी आर यूज कर, कौन से प्रोजेक्ट को हायर रेट लेते, तो आंसर आ जाएगा प्रोजेक्ट एम। उसकी वजह क्या है? क्योंकि सर्टेनिटी कम है, सर्टेनिटी कम है, रिस्क ज्यादा है, और रिस्क ज्यादा है इसलिए आर ए डी आर हम ज्यादा यूज करोगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है सर। क्या आप लोग इसको होमवर्क लेना पसंद करोगे? यस सर, इसको भी मैं दे रहा हूं होमवर्क। पर इसको लिखना आप क्लास वर्क कॉपी में, क्लास वर्क कॉपी में लिखोगे, क्लास वर्क कॉपी में। हाँ लिख सकते हो लैंग्वेज में। आपको कुछ बच्चों का सुनो क्या कहना है, दो बातें कर लूं। हाँ, आधा घंटा ऐसे नहीं छोड़ूंगा, आज तो मैं पूरा नौ बजे तक पढ़ाने वाला हूं। सुनो, कुछ बच्चों का कहना है कि सर सुनो ना, ये जो लैंग्वेज इंस्टीट्यूट यूज करता है आईसीएआई, क्या ये लैंग्वेज ही लिखना जरूरी है, क्या हम अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं? तो मेरे पास एक किसी स्टूडेंट ने अपनी कॉपी पहुंचाया है और उसने बहुत कुछ पहुंचाया है, बहुत कुछ समझाया है, मैं आपको शेयर करूंगा। मैं आपसे बोल रहा हूं जरूरी नहीं है और बिल्कुल जरूरी नहीं है कि आप आईसीएआई ने जो लैंग्वेज लिखा वही लैंग्वेज लिखिए। आप समझा दीजिए, जो पेपर चेक कर रहा उसके समझ में आ जाएगा तो वो आपको एक भी नंबर नहीं काटेगा, सारे के सारे नंबर देखे। और ऐसा मेरे पास एक आ-, मैं ऐसे तो शेयर नहीं कर सकता आपके साथ, पर मैं सेपरेटली ग्रुप में शेयर कर दूंगा वो आंसर शीट की यार उसने क्या कहा है और क्या समझा है। ठीक है, ठीक है सर। दूसरी बात, दूसरी मैं ये कह रहा था कि मेरा अभी तक जितने बार भी न्यू सिलेबस आया है, सुनोगे ध्यान से, न्यू सिलेबस आया है, जैसे न्यू सिलेबस इंट्रोड्यूस हुआ उसके बाद एग्जाम होते हैं। जैसे, जैसे सर अब जब एग्जाम होने वाले, कब होने वाले हैं एग्जाम हमारे, अ, जो न्यू सिलेबस के मई ट्वेंटी फोर में। और ये एक्सपीरियंस रहा है कि उसमें जो पेपर है, क्वेश्चन पेपर, वो ऑलमोस्ट स्टडी मटेरियल से आता है। सर ये तो गलत बात है, गैसिंग। मैं ये नहीं कह रहा कि हमारे जो हमारा स्टडी मैट में बहुत कम क्वेश्चंस है, वो आप भी जानते हो, वो मैं भी जानता हूं। अगर मेरे फॉरेक्स चैप्टर कर लो तो वहां एक सौ बीस, एक सौ तीस क्वेश्चन हो गए, स्टडी मैट में चालीस क्वेश्चन हो गए, फोर्टी क्वेश्चन हो गए। मैं बस ये कह रहा हूं कि अधिकतर जितने बार भी मैंने देखा है, और ऐसा नहीं कि मैं एसएफएम की बात कर रहा हूं, जनरली मैं बाकी पेपर की बात कर रहा हूं कि जैसे, जैसे अभी आप कर रहे हो और पहला पेपर आपका पड़ने वाला मई 24 में, तो उसमें जनरली स्टडी मैट से क्वेश्चन आते हैं। न्यू सिलेबस जैसे ही आता है उसके बाद वाला जो एग्जाम होता है उसमें स्टडी मैट से क्वेश्चन आते हैं। तो एक चीज तो कसम खा लो सर, कसम क्या कि स्टडी मैट का एक एक क्वेश्चन करेंगे, चाहे वो इजी हो चाहे मुश्किल हो, मतलब नहीं है। ऐसे हवा में मत कर देना कि चलो यार ये इजी उड़ा दो उड़ा दो उड़ा दो, नहीं भाई नहीं, प्लीज एक एक क्वेश्चन करना। मैं खुद मेहनत कर रहा हूं, मैं ये क्वेश्चन क्यों करवा रहा हूं, मैं तो आपसे बोल दूंगा यार ये तो कर लो, क्या रखा है इसमें, पर प्लीज आप कर लेना, इंपॉर्टेंट है यार, स्टडी मैट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। आप कितना भी अच्छा बोलो बुरा बोलो, स्टडी मैट से करना है, ठीक है सर। ये क्वेश्चन होमवर्क है और प्लीज इसको क्लास वर्क कॉपी में करोगे। क्वेश्चन नंबर 25 में आइए। क्वेश्चन नंबर 25 सोच समझ के बताओ हो सकता है कि नहीं हो सकता। एक बार रीड कर लो क्वेश्चन, क्वेश्चन एक बार रीड कर लीजिए और मुझे बताइए क्वेश्चन हो सकता है कि नहीं हो सकता। कितना लगा रहा है? 45 लाख, आरएफ दिया है 5%, एक्सपेक्टेड, यहां अच्छी साफ साफ लैंग्वेज दिया है कम से कम, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो दिया हुआ है, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट कोएफिशिएंट दिया है। क्या ये क्वेश्चन आपसे हो जाएगा? अब ये मत बोलना कि ये भी करवा दो। और सर इसको होमवर्क लिखना है, यस, और इसको आपको होमवर्क कॉपी में ही लिखना है, होमवर्क कॉपी में ही लिखना है। ये टाइम पास क्वेश्चन है, ये तो सर कैलकुलेटर से हो जाएगा, हाँ इसमें कुछ नहीं रखा है। तो अगर क्लास वर्क कॉपी में कोई क्वेश्चन करना है हम लोगों को तो ये वाला question please class work copy में डाल देना, आने के चांसेस है, आने के चांसेस है प्लीज क्लास वर्क में। और इसको तो कैलकुलेटर में भी बना लोगे तो चल जाएगा, ठीक है। एक पॉइंट है, चलो जी, हाँ अब मैं आगे बढ़, हमारे पास आधा घंटा है, आधे घंटे में एक टॉपिक डिस्कस करना है। अ, ठीक 9 बजे क्लास छोड़ दूंगा, ब्रेक नहीं दे रहा हूं, ब्रेक में फ्लो टूट जाएगा, वैसे भी क्लास में कोई डिस्टर्बेंस होता तो फ्लो टूटता है। अब मेरी कोशिश है कि एक टॉपिक बहुत अच्छे से समझा दूं मैं आपको। सर हम क्या पढ़ रहे थे? हम पढ़ रहे थे risk analysis in capital budgeting. पहले नंबर पे क्या पढ़ा था? पहले नंबर पे पढ़ा था प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच, जिसमें हमने स्टैंडर्ड डेविएशन, एक्सपेक्टेड एनपीवी वगैरह वगैरह पढ़ा था, ठीक है। दूसरे नंबर पे क्या पढ़ा था? कन्वेंशनल टेक्निक्स। लैंग्वेज वही यूज कर रहा हूं जो इंस्टीट्यूट करता है। कन्वेंशनल टेक्निक्स में दो टेक्निक्स पढ़ा था, एक पढ़ा आरएडीआर, आरएडीआर में जो प्रोजेक्ट ज्यादा रिस्की है उसको डिस्काउंटिंग रेट ज्यादा लेना है, ठीक है। दूसरा क्या पढ़ा, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच, और उसमें हम जो कैश फ्लो दिया रहता था उससे रिस्क हटा देते थे, तो रिस्क फ्री कैश फ्लो आता था, और रिस्क फ्री कैश फ्लो आता था तो हम उसको रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग कर देते थे, ठीक है सर। तो दो, दो ही ठीक थे। उसमें भी अभी सर्टेनिटी इक्विवेलेंट के लिए एक टॉपिक आएगा यूटिलिटी फंक्शन वाला, तो उसके साथ साथ ये चीजें डिस्कस हो जाएगी। अभी तो कोई दिक्कत नहीं, अभी तो दिया हुआ था, ठीक है। हाँ, मॉड्यूल तो पूरा करेंगे, मॉड्यूल का एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ने वाले हम लोग। अब तीसरा रिस्क एनालिसिस में तीसरा पार्ट अब मैं लिखवाने जा रहा हूं, लिखोगे मेरे साथ। अदर टेक्निक्स, और अदर टेक्निक्स में फर्स्ट सेंसिटिविटी एनालिसिस। सर ये सेंसिटिविटी एनालिसिस भी सीए इंटर में पढ़ा था। हाँ, अब यहां से खेल चालू होता है सीए फाइनल का। सीए इंटर में पढ़ा था पर बच्चा टाइप का पढ़ा था, कुछ भी नहीं पढ़ा। सीए फाइनल में लेवल के क्वेश्चन है, इसमें आज का भी टाइम लगेगा, इसमें कल का भी टाइम लगेगा, सेंसिटिविटी एनालिसिस। ठीक है सर। उसके अलावा scenario analysis, sir scenario analysis या सिनेरियो एनालिसिस करेंगे, ठीक। सर सेंसिटिविटी एनालिसिस मतलब बीटा होता है। हाँ वो अंश मैं तो उतनी टेक्निकल लैंग्वेज में जा नहीं रहा हूं, बाकी आप सही बोल रहे हो, हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे। ठीक है सर, सिनेरियो एनालिसिस। उसके अलावा सिमुलेशन। सर सिमुलेशन था क्या सीए इंटर में? अगर मैं कहूं कि स्टडी मैट में एक क्वेश्चन था पर करवाते नहीं था कोई, पर सिमुलेशन सीए फाइनल में है। अच्छा सर ये बात है।
डिसीजन ट्री, डिसीजन ट्री जो सीए इंटर में था, लोग उसको डिसीजन ट्री बोलते थे, वो कुछ है नहीं, वो बिल्कुल एक ही क्वेश्चन था, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था। यहां है डिसीजन ट्री, जमकर मजा आ जाएगा। ऊपर से बाइनोमियल ट्री भी है। सर बाइनोमियल क्या बोल रहे हो समझ में नहीं आ रहा, चलो नहीं समझना है, ये चार चीजें पहले लिख लीजिए। Sensitivity analysis, scenario analysis, scenario analysis था, क्वेश्चन भी आया था सीए इंटर का, सिमुलेशन नहीं पढ़ा है आपने, मैं ऐसा मान के चल रहा हूं, मैं तो ये भी मान के चल रहा हूं कि सेंसिटिविटी एनालिसिस भी आपने नहीं पढ़ा है, और डिसीजन ट्री, ये चार चीजें पढ़ना है। और जैसे ये चार चीजें हो जाएगी तो ऑलमोस्ट हमारा कैपिटल बजटिंग खत्म होने के बराबर रहेगा। एक टॉपिक बच जाएगा जो कि मेन है रिप्लेसमेंट डिसीजन। पर रिप्लेसमेंट डिसीजन के बड़े सारे क्वेश्चन कर, रिप्लेसमेंट डिसीजन में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं जाएगी, पर इन सा-, चारों चीजों में टाइम लगेगा, टाइम लगेगा, इतने जल्दी नहीं होना है। हाँ, अब नाम देख के लगा कि फाइनल है, यस, नोट कर लिया है, चलो जी आगे, मेरे ख्याल से नोट कर लिया होगा। सेंसिटिविटी एनालिसिस, ठीक है। अब सुनो, मैं बहुत सारी बातें कर सकता हूं कि सेंसिटिविटी एनालिसिस में हम ये सोचते हैं कि ऐसा होगा वैसा होगा, उन सब कर वैसे ऐसे डिस्कस किया जाए या फिर कोश-, अ, एग्जाम्पल के साथ डिस्कस किया जाए, तो मुझे ऐसा लग रहा है एग्जाम्पल के साथ डिस्कस करते खूब मजा आएगा। और आज जितना भी टाइम है हमारे पास 15-20 मिनट इसी एग्जाम्पल को करोगे, तो यहां मुझे आपका साथ चाहिए। और आश्चर्य की बात है, आश्चर्य की बात है कि आपको आता है। सर हमको ने सीए इंटर में नहीं पढ़ा है, आपने सीए इंटर में नहीं भी पढ़ा है तो भी आपको आता है, इतना आसान टॉपिक है। ठीक है सर, एग्जाम्पल के साथ चलते। सर इसमें लिखवाओगे नहीं क्या? लिखवाऊंगा, लिखवाऊंगा, अभी लिखवाऊंगा ना तो एक शब्द समझ में नहीं आएगा कि मैं क्या लिखवा रहा हूं। तो पहले एग्जाम्पल से समझ लेते, और जब मैं लिखवाऊंगा ना तो आप खुद बताते जाओगे कि सर ये लिखिए, प-, ये लिखिए, ये लिखिए। जब आप खुद बताओगे ना लैंग्वेज, तब मुझे मजा आएगा। ठीक है, ठीक है सर, तो एग्जाम्पल, और मेरे ख्याल से इसमें एक ही एग्जाम्पल करवाऊंगा मैं, एक ही एग्जाम्पल में सारी चीजें डिस्कशन हो जाएगी।
Cost of project rupees one lakh twenty thousand, ठीक है सर। लाइफ 5 इयर्स। ये एग्जांपल नोट कर लेना भाई, ये एग्जांपल बहुत काम का है, इससे पूरा सेंसिटिविटी क्लियर होने वाला है आपका। CFAT 45,000, cost of capital 10% per annum, calculate NPV, बस खत्म हो गया सेंसिटिविटी। पहला काम है आप एनपीवी निकालो जल्दी से। सर हमसे नहीं निकलेगा एनपीवी, प्लीज आप निकाल दोगे क्या? ठीक है भाई, एनपीवी भी निकाल देता हूं आपके लिए, आप भी क्या याद करोगे। NPV is equal to PVCI minus PVCO. Answer आ गया सर 45,000 into 3.790 minus 1,20,000, तो एनपीवी कितना आ गया? और एनपीवी आ गया सभी का रुपीस 50585। ठीक है, हाँ जी, सभी का आंसर आ गया रुपीज 50585 निकल गया। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब भाई अब कहानी सुनो, अब मेरी बात सुनना ध्यान से, मैं क्या बोल रहा हूं। प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? प्रोजेक्ट एक्सेप्ट या रिजेक्ट? आंसर चाहिए, प्रोजेक्ट एक्सेप्ट या रिजेक्ट। सर एनपीवी पॉजिटिव है सर, हाँ अगर एनपीवी पॉजिटिव है तो प्रोजेक्ट को क्या कर लेना चाहिए, एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में। अब सुनो, हाँ जी अब सुनोगे, अब आगे सुनोगे, आगे कहानी है, अभी कहानी खत्म नहीं हुई, कहानी तो अब स्टार्ट हो रही है। सर बोलो, अब मेरा मैनेजमेंट है, आप सीए लोग हो और आपने एनपीवी निकाला और आपने एनपीवी निकाला पॉजिटिव आया और एनपीवी पॉजिटिव आया तो प्रोजेक्ट एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। आपने अपनी प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार किया और आपने मैनेजमेंट को बता दिया। अभी कोई मैसेज नहीं करेगा प्लीज। अब मेरी निशा, अब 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 सुनोगे मेरी ध्यान से, एनपीवी सबका आंसर सही है और एक्सेप्ट है, बिल्कुल सही। पर अभी मेरा मैनेजमेंट मुझसे क्या बोल रहा है, बोले रुको सीए साहब रुको। हमने कहा अच्छा बताओ क्या दिक्कत है। बोले भगवान ना करे आप बताओ कि पैसा कितना लग रहा है। मैंने कहा एक लाख बीस हजार लगने वाला है, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। बोले कितना आने वाला है? मैंने कहा फोर्टी फाइव थाउजेंड। और बोले कितने साल तक आएगा? मैंने कहा फाइव ईयर्स तक आएगा। बोले सुनो सीए साहब, क्या पक्का एक लाख बीस हजार ही लगेगा? मैंने कहा यार कैलकुलेशन के हिसाब से तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड लगेगा। बोले अगर भगवान ना करे, बुरा बुरा सोच सकते हो कि बुरा सोचना है, भगवान ना करे आपका अनुमान है कि वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड लगा, कहीं इससे ज्यादा लग गया तो? मैंने कहा हाँ यार, तो बताओ एनपीवी में फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? मैंने कहा इफेक्ट पड़ेगा, फर्क पड़ेगा। और बताओ बुरा सोचो बुरा, अगर प्रोजेक्ट में हमने अभी कैलकुलेशन बैठा ला है कि प्रोजेक्ट में वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड लगेगा, पर बुरा सोच रहा है अगर वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड नहीं लगा, इससे ज्यादा लग गया, इससे ज्यादा लग गया, कॉस्ट बढ़ गया, तो एनपीवी फर्क पड़ेगा। और एनपीवी कम होगा कि ज्यादा होगा? एनपीवी बढ़ेगा कि डाउन हो जाएगा? सर अगर कॉस्ट बढ़ेगा तो एनपीवी गिर जाएगा, डाउन हो जाएगा। किसकी वजह से? इसकी वजह से, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट की वजह से। ठीक है सर, हमने कहा ठीक है देख लेंगे कितने परसेंटेज से डाउन होगा, वो आराम से सोचेंगे। और हमने वाकई हमने क्या किया, बस अभी सुनना है, अब मेरी बात सुनना। हमने कहा चलो ना करके देख लेते हैं, करके देखने में क्या दिक्कत है। और हमने क्या किया, हमने वाकई कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट को 20% से बढ़ाया। ये लिखना नहीं है, लिखना नहीं है, सुनना है, सुनना है, सुनना है। हमने वाकई 20% से बढ़ाया, हमने कहा चलो करके देखते हैं ना यार। जैसे ही मैंने इसको 20% से बढ़ाया, मेरा एनपीवी कम हो गया। और एनपीवी मालूम है गिर, गिरा और कितने परसेंट से डाउन हो गया, मन से लिख रहा हूँ, और एनपीवी मेरा 5% से कम हो गया। किसकी वजह से? कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट की वजह से। ठीक है, ठीक है सर।
हमने कहा यार कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट बढ़ेगा ना तो एनपीवी गिरेगा, और एनपीवी कितने परसेंट से डाउन हो जाएगा, 5% से। मैंने कहा हो गया ना? बोले वो भी नहीं हो गया। इसके विषय में सोचो आप क्या, आपको क्या लग रहा सीएफएटी कितना आएगा? मैंने कहा C F A T forty five thousand आएगा। बोले बुरा सोचो। मैंने कहा बुरा क्या सोचूं यार, सीएफएटी भगवान ना करे, आप बोल रहे हो कि सीएफएटी कैश पैसा आएगा, कितना आएगा, 45,000 हर साल का। भगवान ना करे माल बिका ही नहीं, तो फिर मान लो ये 45,000 नहीं आएगा, उससे ज्यादा आएगा कि कम? अगर उससे कम आएगा, कम बुरा सोचना है ना यार, हाँ बुरा सोचते, अगर ये कम हो जाएगा कितने परसेंट से, अगर ये 20% से कम आ जाएगा तो एनपीवी में फर्क पड़ेगा, यस। और it means मैं बोल रहा हूं अगर मेरा कैश फ्लो 20% से डाउन हो जाएगा तो एनपीवी 8% से डाउन हो जाएगा, ठीक है। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट 20% से बढ़ेगा तो एनपीवी 5% से डाउन हो जाएगा, ठीक है सर, यहां तक भी बात समझ में आई। ये कैलकुलेशन हम कर लेंगे, अभी कैलकुलेशन के लिए टाइम है थोड़ा सा, ठीक है सर, ये भी बात समझ में। मैं हर एक फैक्टर में बुरा बुरा सोच के देख रहा हूं, बाकी फैक्टर को कांस्टेंट रख रहा हूं। सर कांस्टेंट क्यों रख रहे हैं, मैं डिटेल में डिस्कशन करना, कल का टाइम है हमारे पास, अभी जाते जाते कुछ चीजें करके जाएंगे ना, ठीक है। तो इस फैक्टर के विषय में भी कर लिया, ये भी एक फैक्टर है, इसके विषय में भी सोच लिया। अब लाइफ के विषय में बुरा सोचते हैं, बुरा सोच के देखें, हे भगवान हमारे हिसाब से मशीन 5 इयर्स चलना चाहिए, भगवान हमारे हिसाब से हमारा जो प्रोजेक्ट है वो 5 इयर्स का है, 5 इयर्स का। भगवान ना करे अगर प्रोजेक्ट 5 साल चला ही नहीं, बुरा क्या होगा सर? बुरा मान लो ये प्रोजेक्ट 5 साल का अनुमान था, पर ये मेरा जो लाइफ है वो 4 साल ही चले, मतलब 20% से डाउन हो गया। लाइफ 5 साल का अनुमान था पर ये 4 साल ही चला प्रोजेक्ट। हाँ प्रोजेक्ट कम चला तो 3 साल भी हो गया। नहीं इतना भी बुरा नहीं सोचना यार, ऐसे में तो जान ही ले लोगे आप। मैं कह रहा हूं बुरा सोचो पर थोड़ा कम बुरा सोचो, ठीक है सर। ये लाइफ अगर 20% से कम हो गया तो, तो यार एनपीवी डाउन हो जाएगा और एनपीवी 10% डाउन हो जाएगा। मैं मन से लिख रहा हूं सारी चीजें, ठीक है सर। तो ये एक फैक्टर का सोच लीजिए। अब इसके विषय में सोचो, cost of capital. Sir cost of capital मतलब मैं लोगों से पैसा उठाऊंगा, कितने परसेंट से उठाने का सोच रहा हूं, 10% से, ठीक है सर। अगर ये पैसा मेरा अनुमान है कि 10% पे मिल जाएगा, पर 10% पे नहीं मिला।
बुरा कैसे सोचोगे इसमें? Cost of capital, cost of capital sir, cost of capital मेरा अनुमान था कि टेन परसेंट पे, हाँ मिला ही नहीं कॉस्ट ऑफ कैपिटल, बढ़ गया तो it means cost of capital दस परसेंट से दस परसेंट की जगह बारह परसेंट हो गया तो यस, तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी बीस परसेंट से अप हो गया तो दस का बीस परसेंट, तो एनपीवी बारह परसेंट से डाउन हो जाएगा। अब सोचो कि भाई साहब ऐसा है, ध्यान से समझना, हर फैक्टर को मैंने ट्वेंटी परसेंट से चेंज किया, मन से लिखा हूं, हर परसेंट मैं थर्टीन भी कर सकता हूं, अभी मैं ये सब मन से लिख रहा हूं यार, तो इस पे हम ज्यादा फोकस नहीं करेंगे। हर फैक्टर को मैंने ट्वेंटी परसेंट से चेंज किया और देखा कि उससे एनपीवी पर क्या प्रभाव पड़ता है। और सबसे ज्यादा जो डेंजर दिख रहा है, जिसकी वजह से एनपीवी बुरी तरह से गिरने वाला है, वो कौन सा फैक्टर दिखाई दे रहा है आपको? ये चार फैक्टर मैंने आपके सामने रखे। कौन सा फैक्टर ऐसा दिखाई दे रहा है जो क्रिटिकल है? क्रिटिकल फैक्टर नाम दूंगा। कौन सा फैक्टर क्रिटिकल दिख रहा है जिसकी वजह से एनपीवी बहुत ज्यादा डाउन हो रहा है? सर उस फैक्टर का नाम जो दिखाई दे रहा है उस फैक्टर का नाम है कॉस्ट ऑफ कैपिटल। ठीक है सीए साहब, कॉस्ट ऑफ कैपिटल। तो अब मेरा मैनेजमेंट ने मुझे क्या करवाया? अब मेरा मैनेजमेंट बोलता देखो ऐसा है साहब, नो डाउट आपका एनपीवी पॉजिटिव है, हाँ जी सबका सही आंसर है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, सबका सही आंसर है कॉस्ट ऑफ कैपिटल। तो अब मेरा मैनेजमेंट मुझसे क्या बोल रहा है? मेरा मैनेजमेंट मुझसे ये बोल रहा है कि देखो साहब, आपने हर एक फैक्टर का आपने काम किया और आपने क्रिटिकल फैक्टर निकाला और क्रिटिकल फैक्टर निकाला कॉस्ट ऑफ कैपिटल, इसकी वजह से एनपीवी बहुत ज्यादा डाउन हो रहा है। तो अब एक काम करो, प्रोजेक्ट एनपीवी निकाला, प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना है आपने, ये भी निकाल लिया, बोले अभी रुक जाओ, सबसे पहले इन सब का सेंसिटिविटी एनालिसिस करो। सर सेंसिटिविटी एनालिसिस है क्या एक्चुअली? सेंसिटिविटी एनालिसिस में हर एक फैक्टर के विषय में हम सोच रहे हैं, हर एक वेरिएबल के, और क्या सोच रहे हैं, अनफेवरेबल डायरेक्शन में सोच रहे हैं कि अगर यार ऐसा हो जा हो गया, मान लो ऐसा हो गया तो एनपीवी कितने से डाउन होगा, अनफेवरेबल। और जब ये सोच लिया, एक्सेप्ट करने से पहले काम हो रहा है, एनपीवी निकाला, डिसीजन आया एक्सेप्ट, लेकिन अभी एक्सेप्ट मत करो, अभी थोड़ा रुको और आप सेंसिटिविटी एनालिसिस करो और उसके बाद ये देखिए कि कौन से फैक्टर आपके लिए डेंजर है, और डेंजर क्या दिख रहा है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल। बोले ठीक, अब बोले एक काम करो, अब फिर से पता लगाइए कि आपको जो पैसा है वो टेन परसेंट पे मिल जाएगा ना, अभी फिर से, क्योंकि ये डेंजर दिख रहा है, आपने सब कुछ कर लिया, मशीनरी वशीनरी लेने की बात बात हो गई, जब पैसे उठाने की बात आई तो टेन परसेंट पे मिला ही नहीं, रेट फिफ्टीन परसेंट हो गया, अगर रेट कुछ और हो गया तो आप तो बर्बाद हो जाओगे ना।
आपने तो फिर गलत काम कर लिया। इसलिए जल्दबाजी मत कीजिए। एनपीवी निकाला, बहुत अच्छी बात है, एनपीवी निकाला, पॉजिटिव आया, ये भी बहुत अच्छी बात है, सीधा एक्सेप्ट मत कर लीजिए, सेंसिटिविटी एनालिसिस कीजिए। अच्छा सर ये बात है, हाँ, और मुझे वही काम करना है। हम सेंसिटिविटी एनालिसिस कब करते हैं, सारी चीजें लिखवाना है मुझे, अभी नहीं लिखवाऊंगा, मैंने पहले ही कहा ना, पहले मैं समझाऊंगा सारी चीजें, एग्जाम्पल सॉल्व करवाऊंगा और उसी के बाद बात करूंगा, ताकि जब मैं लिखवाऊं तो मेरा, मेरा काम हो जाए, आप खुद बताते जाओ। तो अब मेरा पहला दो तीन क्वेश्चन मैं बात कर रहा हूं। पहला क्वेश्चन, सेंसिटिविटी एनालिसिस में हम, हम सोचते हैं फेवरेबल डायरेक्शन में कि अनफेवरेबल डायरेक्शन में। सर हम क्या सोचते हैं, अच्छा भी होगा कि सिर्फ बुरा बुरा होगा? बुरा बुरा, अनफेवरेबल डायरेक्शन में। पहला क्वेश्चन सर अनफेवरेबल डायरेक्शन में सोचते हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, सेंसिटिविटी एनालिसिस जो किया जाता है वो प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करने से पहले किया जाता है कि बाद में किया जाता है? तो पहला क्वेश्चन का आंसर सही है सभी का बच्चों का कि सर सेंसिटिविटी एनालिसिस में जो हम सोचते हैं हर एक वेरिएबल के विषय में वो अनफेवरेबल डायरेक्शन में सोचते हैं, बिल्कुल सही। दूसरा क्वेश्चन, हाँ जी सभी का सही है। अब दूसरा क्वेश्चन ध्यान से सुनोगे। दूसरा क्वेश्चन, ये जो सेंसिटिविटी एनालिसिस किया जा रहा है, हाँ जी अनफेवरेबल डायरेक्शन, हे भगवान कैसे बच्चे हैं यार, हो गया। अभी सुनो, इसमें एक समय पर काम की चीज है, काम की चीज, एक समय पर एक ही फैक्टर सोचना है, एक समय पर एक ही फैक्टर में चेंज करना है कि एक ही समय पे सारे फैक्टर्स में एक साथ चेंज करना। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, अब मैं जो पूछने जा रहा हूं अभी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। क्या हमने एक एक समय पे एक एक फैक्टर चेंज किया है कि सारे फैक्टर्स एक साथ चेंज कर दिया? हाँ जी, प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करने से पहले सेंसिटिविटी एनालिसिस किया जाता है, बिल्कुल सही। मेरा उसके बाद क्वेश्चन था, एक समय पर एक ही फैक्टर को चेंज कर रहे हो कि एक साथ सारा काम कर रहे हो, कि इसको भी 20% से बढ़ा दिया, इसको भी उसी समय 20% से कम कर दिया, इसको भी 20% से कम कर दिया, इसको भी हमने 20, सब सारा काम एक साथ कर रहे हो कि एक समय पे एक ही फैक्टर चेंज कर रहे हो? एक ही फैक्टर चेंज हो रहा है। यस, सेंसिटिविटी एनालिसिस में ये आ सकता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, इसलिए मैं डिस्कस कर रहा हूं। हाँ, एक समय पर एक ही फैक्टर चेंज होता है। पहले इसको चेंज करोगे तो ये बाकी फैक्टर कांस्टेंट रहेंगे, जब इसको चेंज करोगे तो ये बाकी फैक्टर कांस्टेंट रहेंगे।
ठीक, आगे आगे आगे। सर तो सारे फैक्टर्स चेंज नहीं किए जा सकते कि किया जा सकता है? अगर सारे फैक्टर्स को मैं एक साथ चेंज कर दूं, इसको भी चेंज करूं, इसको भी चेंज करूं, इसको भी चेंज करूं, इसको भी चेंज करूं, तो वो सेंसिटिविटी एनालिसिस नहीं कहलाता, वो कहलाता सिनारियो एनालिसिस। अच्छा सर, हाँ, इट मीन्स मैं आपको करवाऊंगा सिनेरियो एनालिसिस, उसमें सारे फैक्टर्स एक साथ चेंज हो गए। सेंसिटिविटी एनालिसिस में एक समय पर एक ही फैक्टर चेंज होगा। ठीक है, एक एक करके काम करें। ठीक है सर, बात समझ में आती है। तो सर स्टार्ट करें क्या? अभी आज स्टार्ट नहीं कर सकते। आज का काम क्या रहेगा सुनोगे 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 बच्चों, इस क्योंकि ये एग्जाम्पल से ना हम मुझे इतना कुछ समझाना है, बहुत कुछ समझाना है। ये एग्जाम्पल मेरे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे बहुत सारी बातें करनी है और इस एग्जाम्पल को करने में कम से कम एक घंटा लगेगा। इसमें इतनी चीजें डालूंगा कि आपसे क्वेश्चंस बहुत आसानी से बन जाए और इसके लिए मुझे टाइम चाहिए। तो कल मिलते हैं। आज क्लास ओवर करूंगा, मैंने कहा था ना कि ब्रेक नहीं दूंगा तो मैं नौ बजे क्लास ओवर कर दूंगा। तो आज क्लास ओवर कर रहे हैं हम लोग, आज क्लास ओवर कर रहे हैं और कल मिलते हैं। ये एग्जांपल आपके पास आज सर नाइन थर्टी लेना था, नाइन थर्टी जूम मीटिंग शायद पॉसिबल है, जूम मीटिंग रखने का सोच रहे हैं। क्लास एक्सटेंड कर दीजिए। नहीं, क्लास आज एक्सटेंड नहीं होगा क्योंकि इसमें मुझे एक घंटा लगेगा और बीच में अगर फ्लो टूटा फिर कल पे जाएगी बातें तो फिर मजा नहीं आएगा। ठीक है, ठीक है सर। तो जूम मीटिंग के लिए मेरा स्टाफ है या नहीं एक बार मैं देख लेता हूँ, अगर वो है तो फिर मैं आपको मैसेज तो कर देता हूँ कि जूम मीटिंग है, पर कोशिश है मेरी कि आज मैं आपके साथ बात करूँ। और वो भी सर कितने बजे जूम मीटिंग रहेगी? अभी नहीं रहेगी, नाइन थर्टी, आधे घंटे का तो मुझे भी ब्रेक चाहिए, मैं भी थक गया हूँ। और उस मीटिंग में मैं डिस्कस करूंगा कि क्लास कैसे करनी है और बुक्स का क्या करना है, बुक्स का क्या इश्यू है और कैपिटल बजटिंग कब तक खत्म हो गई, ये सारी सारी फालतू बातें करेंगे हम लोग मीटिंग में। ठीक है, कल क्लास होगी सेम टाइम। अब क्लास कभी छूटे, सिर्फ संडे को छोड़ दिया जाए तो क्लास रेगुलर होगी, दो घंटे भी होगी, ब्रेक रहेगा तो ढाई घंटे भी होगी, वो मुझ पर डिपेंड करता है। ठीक है, थैंक यू सो मच। कल क्लास होगी राहुल, कल क्लास होगी। कोई आपके लिए कोई इंडिपेंडेंस नहीं, आप इंडिपेंडेंट नहीं हो अभी मेरे साथ में। ठीक है जी, thank you so much, bye bye, good night. अगर जो मीटिंग नहीं होती है तो, अगर होती है तो मिलते हैं हम लोग आधे घंटे में। Thank you so much, bye bye. हर किसी का ज्वाइन करना जरूरी नहीं है, जो ज्वाइन करना चाहता है, जिसके पास टाइम है, कोई इश्यू नहीं, वो मेरे से, मुझसे बात कर सकता। Bye bye.